हाँ जी, गुड इवनिंग। तो टॉपिक का नाम है Interest Rate Risk Management। जो बच्चे इस वीडियो को देख रहे हैं उन लोगों को मैंने डेरिवेटिव का चैप्टर, डेरिवेटिव का डेरिवेटिव और इंटरेस्ट रेट रिस्क में रिस्क मैनेजमेंट मिलाकर एक टेस्ट मैं आपसे ले रहा हूं जिसका पेपर डिस्क्रिप्शन में है। अगर टाइम मिलता है, ऐसा नहीं कि रात में ही, कल दिन भर का भी टाइम है, क्योंकि अगला जो रिवीजन वीडियो डलेगा वो कल रात में डलेगा, ठीक है। तो तब तक के लिए अगर आप चाहो तो दो चैप्टर का रिवीजन हुआ है, तो दोनों चैप्टर का टेस्ट, दोनों को मिलाकर एक पेपर बनाया है मैंने, चाहो तो आप टेस्ट दे सकते हो, कल का भी टाइम है, कल भी दे सकते हो। एक बार मेरे पास सबमिट कर देना, अगर मुझे टाइम मिलता है या ओवरऑल जो भी हो मैं चेक करने की कोशिश करूंगा। अब बात करते हैं हम इंटरेस्ट रेट रिस्क मैनेजमेंट की। एक्चुअल में हम इंटरेस्ट रेट रिस्क मैनेजमेंट में पढ़ क्या रहे थे, क्यों ये चैप्टर पढ़ रहे हैं, ये सब कुछ सुनाने के लिए अभी समय नहीं है, क्योंकि हम रिवीजन कर रहे हैं और आपको पता है कि हम एटलीस्ट क्योंकि आपने ये चैप्टर पढ़ा हुआ तो आपको ये भी आइडिया होगा कि ये चैप्टर क्यों पढ़ा जा रहा है, ठीक है। तो मैं उस मुद्दे पे बात नहीं करूंगा। मुद्दे की बात ये रहेगी कि यार इसमें हमको कितने पार्ट्स में इस चैप्टर को हमने पढ़ा था, तो ध्यान दोगे। एक तो पढ़ना था, पढ़ा था, पढ़ना था, पढ़ना है क्या बोलूं, पढ़ा था। एक तो पढ़ा था आपने फॉरवर्ड रेट एग्रीमेंट, एक है इंटरेस्ट रेट गारंटी, इसका एक ही क्वेश्चन है, एक ही क्वेश्चन है, और मैंने रेगुलर क्लास में भी एक ही क्वेश्चन करवा रखा है, तो समस्या नहीं है। इंटरेस्ट रेट फ्यूचर का भी एक ही क्वेश्चन है, तो और ये क्वेश्चन एक ही क्वेश्चन है, रेगुलर में भी एक ही करवा रखा है, तो इसमें भी समस्या नहीं। ये दोनों तो क्वेश्चन हमको चाहे रेगुलर हो चाहे एग्जाम, ये क्वेश्चन तो हमको करना ही पड़ेगा। फाइनेंशियल स्वैप थोड़ा सा अच्छा टॉपिक है, कैप, कॉलर और फ्लोर, और इसके अलावा स्वैप प्राइसिंग में नहीं करवाऊंगा क्योंकि इसका क्वेश्चन हमारी बुक्स में तो है, लेकिन आईसीएआई ने अभी तक इस टाइप का कोई क्वेश्चन पूछा नहीं है, और ना तो स्टडी मैट में कोई क्वेश्चन है, ना तो प्रैक्टिस मैनुअल में कोई क्वेश्चन है, तो मैं ये टॉपिक नहीं पढ़ाऊंगा। जिन बच्चों ने मुझसे क्लास लिया हुआ, चाहे एग्जाम ओरिएंटेड चाहे रेगुलर, वो ये टॉपिक कर सकता है अपने मन से।
जो टाइम लगेगा वो किसमें लगेगा? वो लगेगा सब फॉरवर्ड रेट एग्रीमेंट में, फॉरवर्ड रेट एग्रीमेंट। तो बिना टाइम बर्बाद करे पार्ट नंबर वन स्टार्ट करते हैं, फॉरवर्ड रेट एग्रीमेंट। समझने में एक बार थोड़ा सा याद दिलाने में टाइम लग सकता है, पर ये टॉपिक इजी, इसी में टाइम लगना, ये टॉपिक इजी है। सर है क्या एफआरए बोलते हैं, एफआरए है क्या फॉरवर्ड रेट एग्रीमेंट, ये मैं आपको समझा रहा हूं, बस ध्यान से समझना है मेरी बात, टॉपिक खत्म हो जाएगा। एक पर्सन है राम, और राम को पैसे, मैं इसमें यह भी बता दूंगा कि यार Interest Rate Risk Management में हम कर क्या रहे हैं, ये समझ में भी आ जाएगा आपका। तो राम को पैसों की जरूरत है और पैसों का अरेंजमेंट, पैसों की जरूरत कहां सर? पैसों का अरेंजमेंट तो बैंक से ही होगा ना। हाँ जी, बैंक से ही होगा। तो सर बैंक से पैसे ले लेंगे, इसमें समस्या क्या है? समस्या सुनोगे ना, समस्या तो मैं अभी समझाने जा रहा हूं। समस्या यह है कि राम को पैसों की जरूरत आज नहीं है, आज कोई लायबिलिटी नहीं है, उसको पैसे लगने वाले हैं आज से तीन महीने बाद। तो ठीक है सर, तीन महीने बाद बैंक से लोन ले लेंगे, और क्या प्रॉब्लम है? आज तो लेंगे नहीं, आज लग ही नहीं रहा है तो क्यों पैसे उधार लेंगे, हम तीन महीने बाद लेंगे। तीन महीने बाद कब जरूरत है? आज जरूरत नहीं है सर, ये है आज, हमें जरूरत है आज से तीन महीने के लिए, यहां जरूरत है तीन महीने के लिए, यहां से तीन महीने। और सर कितने पीरियड की जरूरत है? टोटल मिलाकर छह महीने के लिए पैसों की जरूरत है। It means Ram से पूछा जाएगा कि आप पैसे कब वापस करोगे, तो आज से राम नौ महीने बाद पैसे वापस कर देगा, यहां तक कोई दिक्कत नहीं। ठीक है सर, तो बैंक से तीन महीने बाद लोन ले लेंगे। बेटे समस्या सुनो ना, समस्या क्या है? ये कौन है सर? ये बैंक हुई, बिल्कुल सही, ये हुई बैंक। आज रेट ऑफ इंटरेस्ट जो भी हो, जो भी हो, राम को किस बात का डर है? राम पूछता है सुनो बैंक, अभी रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या चल रहा है? चलो बैंक ने बता भी दिया कि अभी चल रहा है छह परसेंट। तो राम कहता है कि ठीक है जी, आप एक काम करना, मैं तीन महीने बाद आऊंगा, मुझे पैसों की जरूरत है, एक लाख रुपए की जरूरत है। चलो अमाउंट भी हो जाए तो ज्यादा मजा आएगा, एक लाख रुपए की जरूरत है, तो आप तीन महीने बाद जब मैं आऊंगा आपके पास तो आप, अ, कितने परसेंट रेट चल रहा है? सिक्स परसेंट, तो सिक्स परसेंट, सिक्स परसेंट पर उधार दे दोगे क्या? बैंक बोलती नहीं भाई नहीं, कैसी बात कर रहे हो आप, तो फ्यूचर में लोन लेने आने वाले हो ना, हम लोन देंगे, हम मना नहीं कर रहे हैं, हम आपको पक्का पक्का पैसा उधार देंगे, लेकिन जो पैसा है वो यहां उधार मांग रहा है, हाँ तो यहां जो रेट होगा ना उस पे उधार देंगे।
हम अभी से कोई आपके साथ प्रॉमिस नहीं कर सकते, कोई एग्रीमेंट नहीं कर सकते। सुनो, बैंक की यही समस्या, तीन महीने बाद आओगे, हम देखेंगे क्या रेट है, रेट ऑफ इंटरेस्ट जो चल रहा है उसके हिसाब से आप पैसे ले चलेना, कोई प्रॉब्लम नहीं। राम कहता प्रॉब्लम कैसे नहीं, प्रॉब्लम है। और प्रॉब्लम यह है कि तीन महीने बाद रेट अगर दस परसेंट हो गया तो, तो बोले फिर दस परसेंट के हिसाब से उधार ले जा लेना, हम क्या कर सकते हैं। बैंक ने तो हाथ खड़े कर दिए। चिंता किसकी है? चिंता है राम की। इस बात का टेंशन, कहीं रेट बढ़ ना जाए। अब करे तो क्या करे? तो एक बैंक आई, सर ये कौन सी बैंक है? सिटी बैंक, कोई भी बैंक हो सकती है, पर इसका मुझे नाम रखना पड़ेगा, इसको मैं बोल सकता हूं एफआरए बैंक। इसलिए सर एफआरए बैंक ये नई टाइप की बैंक नहीं दिख रही है क्या? ये नई टाइप की बैंक नहीं है, वो वही वाली बैंक है जो आपने पढ़ा, नॉर्मल बैंक, बस नाम एफआरए बैंक रख। एफआरए बैंक बोलती है सुनो राम आप चिंता मत करो। बोले क्यों? बोले सुनो, हमारा जो रेट चल रहा है, एक रेट होता है एफआरए थ्री इंटू नाइन, वो रेट चल रहा है सेवन परसेंट। हमने कहा समझाकर बताओगे? बोले समझाकर हम ऐसा बता रहे हैं कि राम आप आना, आप तीन महीने बाद चाहिए ना आपको लोन, आप इसी बैंक से लोन लेना। कब लेना? तीन महीने बाद। मैंने कहा सर तीन महीने बाद इस बैंक से मैं लोन तो ले लूं, पर मेरी समस्या तो सुना नहीं आपने, कहीं रेट बढ़ गया तो? बोले रेट बढ़ भी गया ना, अगर रेट सेवन परसेंट से ऊपर चला गया, सेवन परसेंट से ऊपर, मान लो, मान लो मन से बोल रहा हूं एट परसेंट चला गया, तो बोले आपको टेंशन नहीं लेना है, सेवन से ऊपर जितना भी जाएगा आप यहीं से पैसे उठाना, यहीं से उठाना, कितने परसेंट के हिसाब से? आठ परसेंट के हिसाब से, पर आपका जो एक्स्ट्रा होता है ना सेवन परसेंट से ऊपर एक परसेंट एक्स्ट्रा है ना, वो हम आपको दे देंगे, टेंशन खत्म। यहां तक कोई प्रॉब्लम है क्या? सर कोई प्रॉब्लम नहीं, बात हमको समझ में आ गई। मतलब आपको सेवन परसेंट ही कॉस्ट पड़ेगा। सर अगर रेट नौ परसेंट हो गया तो भी कोई दिक्कत नहीं, डिफरेंस आपको एक्स्ट्रा कितना देना पड़ रहा इस बैंक को? बोले दो परसेंट एक्स्ट्रा, तो बोले दो परसेंट हमसे ले लेना एक्स्ट्रा, आपका जो भी डिफरेंस है ना वो हम देंगे। एफआरए बैंक ने टेंशन ही खत्म कर दिया। पर उसके लिए एग्रीमेंट, एग्रीमेंट बोले आज ही करना पड़ेगा, एग्रीमेंट तो आज ही करना पड़ेगा आपको। यहां तक बात समझ में आ गई। राम की खुशी का ठिकाना नहीं, बोले ठीक है टेंशन नहीं। सात परसेंट इसका मतलब ये है कि रेट चाहे तो तीन महीने बाद ये वाली बैंक फिफ्टीन परसेंट भी वसूल करे, कोई प्रॉब्लम नहीं है, जो डिफरेंस है वो इधर से मिल जाएगा। सर पर ये लिखा क्या है प्लीज एफआरए बैंक, ये क्या अजीब सी बात लिखी है? बोले इसका मतलब है तीन महीने बाद हम आपको देंगे कितने परसेंट, कितने मंथ के लिए? बोले छह महीने के लिए। लिखा जाता है थ्री इंटू नाइन, मतलब तीन महीने बाद छह महीने के लिए। ठीक है सर, राम कहता अच्छा सुनो, मेरी किस्मत बहुत अच्छी रही और रेट मान लो, रेट पांच परसेंट हुआ तो मैं तो सर मेरी खुशी का ठिकाना नहीं, मुझे तो यहाँ पांच परसेंट पे मिल जाएगा। बोले आपको मिल जाएगा पांच परसेंट पे, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन बात तो सेवन परसेंट हुई थी। हाँ, तो बोले सेवन से ऊपर जाएगा तो हम देंगे, लेकिन सेवन से तो ये नीचे से चला गया, तो उस कंडीशन में दो परसेंट आप दे देना हमको। इट मीन्स सर ये तो शर्त लगाई जा रही है। यस, शर्त ही तो लगा रहा है, जिस बात का डर है उसी में तो शर्त लगा रहा है, यही तो डेरिवेटिव में पढ़ा था। ठीक है सर, बात समझ में। वाह सर, इसका मतलब ये क्या कर रहा है, ये हेज कर रहा है, हेज, इसको बोलते हैं hedging. F R A, F R A भी बोलते हैं फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट। एफ आर ए का मतलब क्या है sir? Forward agreement, forward agreement कर, एग्रीमेंट किसके लिए? रेट ऑफ इंटरेस्ट के लिए। ठीक है सर, लेकिन ना कभी-कभी ये शब्द ऐसे लिखे रहते हैं सेवन परसेंट एट परसेंट, ऐसे भी शब्द लिखा रहता है, या ऐसा भी हो सकता है, यहां दूसरा शब्द लिख रहा हूं एट परसेंट नाइन परसेंट। सर इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब एफ आर ए बैंक, अब इसका मतलब समझना जरूरी है, बस इसलिए तो मैं ये सारा डिस्कशन कर रहा हूं। इसका मतलब क्या होता है सर, ये समझा। इसका मतलब बोले एफ आर ए बैंक बोल रही है यार नॉर्मल बैंक की तरह है, अगर आप इन्वेस्ट करोगे तो हम आपको आठ परसेंट देंगे। बैंक से उधार लेते हो ना आप, बैंक बैंकिंग बिजनेस क्या होता है सर, उधार लेते तो हमें ज्यादा रेट पर उधार मिलता है, बस वही काम है, वही काम है और कुछ नहीं है। आपको इधर से उधार लेना है, यस इधर से उधार लेना है, बात हो गई, मान लो, मान लो रेट हो गया दस परसेंट, तो बोले आपको उधार लेना है ना, तो मान लो आप हमसे उधार ले रहे हैं, मतलब यहां नाइन परसेंट के हिसाब से बैटिंग होगी, नाइन परसेंट से ऊपर जाएगा तो ये बैंक हमको देगी, और नाइन परसेंट मतलब उधार लेने का रेट, उधार लेने का रेट ज्यादा है। राम एक्चुअल में क्या कर रहा है सर, वो बोरो कर रहा है। बोरो को हम क्या बोलते हैं, हम बाई बोलते हैं। बोरो मतलब, बोरो का मतलब बाई, खरीदने, बिड आस्क समझते हो ना, अगर बैंक बेचेगा तो ज्यादा में बेचेगा, आस्क रेट। और बोरो को हम बाई का मतलब हम क्या बोलते हैं, लॉन्ग पोजीशन। लॉन्ग पोजीशन मतलब अपसाइड बैटिंग। बहुत सारे शब्द यूज कर सकते हैं, सबसे अच्छा तो बोरो लगता है मुझे। इट मीन सर राम ने शर्त लगाया है नौ परसेंट पे, नौ से ऊपर जाएगा तो हमें मिलेगा, नौ से कम जाएगा। और एक होता है इन्वेस्टमेंट रेट, इन्वेस्टमेंट रेट मतलब कितना, आठ परसेंट। इसको कौन सा बोलते हैं सर, इसको बोलते हैं इन्वेस्टमेंट रेट, हम बैंक में डिपॉजिट करेंगे, इसको हम क्या बोलते हैं, और इसको बोलते हैं सेल एफ आर ए, या इसी को क्या बोलते हैं sir, down side betting. Sir इसको भी समझाओगे? समझाऊंगा, पर क्वेश्चन के साथ समझाऊंगा तो ज्यादा मजा आएगा।
This is F R A. अगर कोट किया एफ आर ए, अगर किसी बैंक में कोटेशन लिखा F R A three into nine, आठ परसेंट नौ परसेंट, मतलब बैंक एफ आर ए बाई करेगी तीन महीने बाद छह महीने के लिए बाय करेगी कितने पे, नौ परसेंट। और आठ परसेंट का मतलब इन्वेस्ट करेगी कितने पे, आठ परसेंट पे। ये शब्द है एफ आर ए का, एक बार डेफिनेशन आपको समझा दूं, फिर मैं आपको हेजिंग समझाऊंगा क्या हो। Forward rate agreement means forward contract on interest rate, it is over the counter. Over the counter contract he OTC होगा क्योंकि स्टॉक एक्सचेंज के थ्रू नहीं हो रहा, ये बैंक के थ्रू हो रहा। सिटी बैंक ने कोट किया दस परसेंट बारह परसेंट, तो दस परसेंट मतलब बारह परसेंट का मतलब बाय बोरो और ये सेल। ये सब कुछ मैंने आपको समझा दिया है, ठीक है। एफ आर ए जो है दो टाइप के, हमें न्यूमेरिकल जो प्रॉब्लम करना वो दो टाइप के, F R A for hedging, F R A for arbitrage, ये समझाना है, ठीक है, ठीक। अब समझना F R A for hedging क्या होता है, यहीं से समझाऊं कि कुछ नए एग्जाम्पल से। सर वो जो एग्जाम्पल दिया है ना उसी से समझाइए, ज्यादा अच्छा है, ठीक। सर ये कुछ पढ़ना कि ये कुछ नहीं पढ़ना, पहले मैं आपको समझा देता हूं फिर पढ़ेंगे कि क्या है। आ जाते हैं एग्जाम्पल नंबर वन, इससे समझाऊंगा कि F R A for hedging क्या है, आराम से सुनते हैं। किसकी बात हो रही थी सर? राम। राम को बोरो करना है चालीस लाख, ये है आज। कितना बोरो करना है सर? चालीस लाख रुपए। कब करना है सर? तीन महीने बाद छह महीने के लिए। ये तीन महीने बाद छह महीने के लिए, मतलब इधर टोटल कितना हो जाएगा? नाइन हो जाएगा। आज से करंट Interest Rate नौ परसेंट, अभी रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या चल रहा है बैंक में? नौ परसेंट अभी चल रहा है नौ percent. Citi bank quote F R A three into nine, और एक सिटी बैंक है और उसने एफ आर ए कोट किया, F R A three into nine कितने परसेंट पे कोट किया है यार? दस परसेंट और ग्यारह परसेंट, ठीक है। राम बाई एफ आर ए, वो समझाऊंगा कि Ram buy F R A at eleven percent ये क्यों किया वो मैं समझा दूंगा। अब राम को दिक्कत है तीन महीने बाद रेट क्या हो सकता है। अगर तीन महीने बाद रेट हो गया थर्टीन परसेंट, राम का टेंशन है, राम का क्या टेंशन है मालूम है कि यार रेट तीन महीने बाद क्या हो सकता है, तीन महीने बाद बढ़ सकता है, कम भी हो सकता है। तो राम गया एफ आर ए बैंक के पास और एफ आर ए बैंक से बोलता है सुनो ना राम, रा, बैंक बत-, राम बोल रहा है कि सुनो ना मुझे बोरो करना है, और बोरो करना है तो मेरे साथ समस्या है कि ये वाली बैंक आज तो कुछ बता नहीं रही है, तीन महीने बाद रेट कुछ भी हो सकता है, मान लो रेट तेरह परसेंट हो गया तो फिर कैसे करेंगे? तो बोले चिंता नहीं करो, आप हमारे साथ एग्रीमेंट कर लीजिए। किसके साथ एग्रीमेंट हो रहा है? एफ आर ए बैंक के साथ।
क्या यहाँ आप बोरो कर रहे हो? तो बोरोइंग वाला रेट हो गया ग्यारह परसेंट। सर इसका मतलब, इसका मतलब मैं समझाता हूँ। राम ने एफआरए बैंक से कॉन्ट्रैक्ट किया है कि सुनो एफआरए बैंक, तीन महीने बाद जब मैं लोन लेने जाऊँगा तो रेट बढ़ सकता है, कम भी हो सकता है। तो 11 परसेंट पे मैंने एक कॉन्ट्रैक्ट कर लिया है कि अगर 11 परसेंट से ऊपर चला गया तो सुनो जो भी डिफरेंस है, डिफरेंस कितना डिफरेंस है सर, डिफरेंस है टू परसेंट, तो टू परसेंट एफआरए बैंक आप हमको दे देना। मैं इधर तेरह परसेंट पे ही उधार लूँगा, पर इधर से मुझे कितना परसेंटेज मिल जाएगा, दो परसेंट मिल जाएगा। अगर रेट कुछ और हुआ, रेट हो गया मान लो आठ परसेंट, इसको दूसरे इंक से लिख दूँ तो समझ में आ जाएगा, यस, रेट आठ परसेंट हो गया मान लो, तो फिर ग्यारह परसेंट से तो ये तो नीचे हो गया, और आपने क्या कहा ग्यारह परसेंट से ऊपर हो गया तो आप हमें देना, पर आठ हो गया, कम हो गया तो हम आपको देंगे। सर कितना देंगे? बोले इस कंडीशन में हम आपको तीन परसेंट दे देंगे। बात, बात समझ में आ रही है? सिंपल है, कुछ नहीं है। ग्यारह परसेंट से के लिए मैंने बैटिंग किया बाई एफ आर ए, मतलब यहाँ वैसे लिख तो दिया है ग्यारह परसेंट साफ साफ, पर अगर नहीं भी लिखा तो आपको बात समझ में जाएगी। पहले मैं तेरह परसेंट वाली बात करूँ, यस, अगर रेट हो गया कितना हो गया जी, अगर रेट हो गया तेरह परसेंट, पहला क्वेश्चन एग्जाम में आएगा, कौन किसको पैसे देगा? एफआरए बैंक राम को देगी, कितना देगी? दिस इज मोस्ट इंपॉर्टेंट, इसको बोलते हैं सेटलमेंट अमाउंट, या इसको बोलते हैं फाइनल सेटलमेंट अमाउंट। कितना पैसा देगी? तो चलो हिसाब किताब करते हैं। सर पैसे देगी चालीस लाख का, कितना परसेंट डिफरेंस? दो परसेंट। कितने मंथ का इंटरेस्ट देगी? जो भी इंटरेस्ट एक्स्ट्रा मुझे देना पड़ रहा है वो इंटरेस्ट इधर से मिल जाएगा। सवाल यह है देगी कहाँ? एफआरए बैंक राम को पैसे देगी, यहाँ पर देगी कि यहाँ पर देगी? लॉजिक मैंने समझाया था कि यार राम इस बैंक को पैसे कब वापस करेगी, यहाँ। तो ये जो डिफरेंस का इंटरेस्ट अमाउंट है, जो इंटरेस्ट का डिफरेंस है, मुझे ये वाली बैंक यही तो देना चाहिए। भाई आप जिस दिन बैंक को पैसे चुकाने जा रहे हो उस दिन उस एफआरए बैंक से पैसे लेकर बात खत्म कर देंगे हम लोग। लेकिन एफआरए में सेटलमेंट कभी भी यहाँ होता है, जो कि गलत है। यहाँ कैसे सेटलमेंट हो सकता है? सेटलमेंट तो एक्चुअल में यहाँ होना चाहिए। उनका कहना है कि भैया इतना नहीं देंगे, हमने कब कहा कि हम आपको इतना देंगे? एफआरए बैंक बोलती है आप यहीं पैसे ले जाओ, पर हम आपको, हम आपको इतना पैसा नहीं देंगे, इसका प्रेजेंट वैल्यू देंगे। प्रेजेंट वैल्यू निकालना आता है, जो पैसे यहाँ मिलने वाले थे वो पैसे यहाँ मिल रहे हैं। तो प्रेजेंट वैल्यू डिस्काउंटिंग किससे करेंगे? उस दिन जो भी रेट होगा तेरह परसेंट उसके से डिस्काउंटिंग करेंगे। वन पॉइंट वन थ्री से नहीं, छह महीने से डिस्काउंटिंग। यहाँ से यहाँ पहुँचना है ना, तो वन पॉइंट जीरो।
सिक्स फाइव से डिस्काउंटिंग होगा। इतना पैसा कौन किसको देगी? एफआरए बैंक राम को देगी। जो भी डिफरेंस है उसका प्रेजेंट वैल्यू। बस आपको ये बात याद रखनी है, दैट्स इट। सर अगर रेट हो गया मान लो आठ परसेंट, तो कौन किसको देगी? उस कंडीशन में राम देगा एफआरए बैंक को। कितना सर? चालीस लाख का कितना परसेंट? तीन परसेंट छह महीने का। कब देगा? इसी डेट में देगा, तो प्रेजेंट वैल्यू निकालना पड़ेगा। यही दिक्कत होती है, प्रेजेंट वैल्यू में जो डिस्काउंटिंग करेंगे ना वो किस रेट से करेंगे? रेट हो गया आठ परसेंट, तो यहां जाएगा one point zero four. This is fine. हमें एग्जाम में जो आ रहा हम उसकी बात कर रहे हैं। एग्जाम में शब्द आएगा इफेक्ट ऑन एफआरए, या तो शब्द आएगा फाइनल सेटलमेंट अमाउंट निकालना, तो आपको कुछ नहीं प्रेजेंट वैल्यू निकालना पड़ेगा। कोई दिक्कत? कोई दिक्कत नहीं है सर। तो इसको एक बार देख ले कि कैसे बनाया। अच्छा, इन्होंने एक फॉर्मूला लिखा। फॉर्मूला क्या है? चालीस लाख को इन्होंने लिखा, लिखा है नोशनल प्रिंसिपल। नोशनल क्यों होता है? नोशनल इसलिए भी होता है, राम भले ही लोन ना ले रहा हो पर इस बैंक के साथ एग्रीमेंट कर सकता है। एग्रीमेंट भले एक्चुअल में लोन नहीं ले रहा, तो कुछ ना कुछ नोशन इंटरेस्ट जो डिफरेंस मिलेगा वो इंटरेस्ट का मिलेगा, तो कुछ ना कुछ तो प्रिंसिपल होना चाहिए। यस, इसको बोला जाता है नोशनल प्रिंसिपल। खैर वो मैं अभी बात नहीं कर रहा हूं। तो अब फटाफट से इन्होंने फॉर्मूला क्या लिखा है, फॉर्मूला यहां से समझ में आ जाएगा। अगर रेट कितना हो गया है सर? अगर रेट हो गया है थर्टीन परसेंट, तो चालीस लाख ये नोशनल प्रिंसिपल। आरआर का मतलब होता है रेफरेंस रेट, उस दिन रेट क्या हुआ थर्टीन परसेंट। एफआर का मतलब होता है फॉरवर्ड रेट, एक्चुअल में बैटिंग किस पे हुई थी ग्यारह परसेंट, और यहां पीरियड आ जाएगा। और डिस्काउंटिंग याद रखना, उस दिन जो रेफरेंस रेट होता ना उससे डिस्काउंटिंग करना है। तो इतना आ गया, कौन किसको दे रहा है ये लिखना पड़ेगा, ये ई नहीं है ये एफ आर है। एफ आर ए बैंक किसको देगी? राम को देगी। एग्जाम में कभी-कभी ये इफेक्टिव रेट ऑफ इंटरेस्ट मांगता है, वैसे तो मांगा नहीं आज तक, पर मांग सकता है effective rate of interest. Effective rate of interest कुछ नहीं है, ऐसा है कि यार हमको देना पड़ेगा बैंक को तेरह परसेंट, कौन सी वाली बैंक को? इस वाली बैंक को तेरह परसेंट देना पड़ेगा, और उधर से कितना मिलेगा सर? उधर से तो डिफरेंस के रूप में हमें कितना मिल जाएगा, दो परसेंट मिल जाएगा, तो हमें तो इफेक्टिव कॉस्ट कितना पड़ेगा, ग्यारह परसेंट पड़ेगा। बस ये आपको दिखाना है, ये ऐसे भी दिखा सकते हो पर जरूरत नहीं, ये तो समझाने के लिए मैंने किया, ये पूछता नहीं है एग्जाम में, तो आप इसका ज्यादा टेंशन मत लीजिए कि इफेक्टिव रेट क्या पड़ेगा। इफेक्टिव तो ग्यारह ही पड़ेगा ना, चाहे रेट कम होगा चाहे रेट बढ़ेगा, इफेक्टिव तो ग्यारह परसेंट ही पड़ेगा। अगर रेट हो जाए सर आठ परसेंट, तो आठ परसेंट हो गया तो कौन किसको देगा? राम देगा एफआरए बैंक को। नेट सेटलमेंट अमाउंट चालीस लाख, ग्यारह माइनस आठ, और जो भी डिफरेंस होगा वो राम। इफेक्टिव रेट आप देख लेना।
ठीक है जी, बस डिस्काउंटिंग पे फोकस करना, ये वन प्लस है। आप मैं, मैं कॉन्सेप्ट समझा रहा हूं, आप उस पे जाना। ये आठ परसेंट के हिसाब से डिस्काउंटिंग हुआ, उस दिन जो रेट होगा उसके हिसाब से डिस्काउंटिंग। ठीक है, ऐसे ये एक एग्जांपल था जो मैंने करवाया था आपको। हाँ जी, कुछ नहीं है, एफ आर ए से आसान टॉपिक तो मुझे लगा नहीं। Interest Rate Risk Management सबसे काम आसान टॉपिक है। राम वांट टू इन्वेस्ट, ये लो सर फिर से राम बनाओ ना, चलो फिर से राम बनाते हैं। ये लो जी, ये कौन हो गया, राम। इस बार भाई साहब इसको ना इन्वेस्ट करना है बैंक, ये लो ये बैंक जिसमें ये इन्वेस्ट करना चाहते हैं। किस बात का डर सर, इन्वेस्ट करने पर इस बात का डर है। इन्वेस्ट कब करना, आज करना, आज नहीं करना है, छह महीने बाद करना है। तो ये लो, ये क्या हो गया, छह महीने बाद। कितने पीरियड के लिए करना है, बोले तीन महीने के लिए करना है। तो आज से कितना मंथ, नौ, छह महीने बाद तीन महीने के लिए। सिटी बैंक जो कोट कर रही है वो कर रही है एफ आर ए, नाम क्या है, सिक्स इंटू नाइन, सही नाम है, सिक्स इंटू नाइन, कितना परसेंट, आठ परसेंट और दस परसेंट। अब ये देखो राम को क्या करना, इन्वेस्ट, तो मान लो यहां भी इन्वेस्ट करना है, तो राम के लिए इन्वेस्टमेंट का रेट कितना है, आठ परसेंट। बात खत्म हो गई। राम सेल एफ आर ए, वो मैं बाद में समझाऊंगा सिक्स इंटू नाइन क्या है, पर अभी आगे समझने की कोशिश करना। राम को किस बात का डर, राम को क्योंकि इन्वेस्ट करना है, आज नहीं छह महीने बाद, हो सकता है छह महीने बाद उसके पास पैसा आने वाला होगा, तो राम को इस बात का डर कहीं रेट कम ना हो जाए, रेट कम ना हो जाए। तो एफ आर ए बैंक, बैंक बोलती है रेट कम का टेंशन मत लो, अगर रेट आठ परसेंट से कम हो गया, मान लो हो गया, तो चिंता मत करो, आपको आठ ही मिलेगा, जो भी डिफरेंस है हम आपको दे देंगे अगर आठ से कम हुआ तो। रेट क्या हो गया, मान लो पांच परसेंट हो गया, रेट हो गया पांच परसेंट, कौन किसको देगा सर, एफआरए बैंक राम को देखिए कितना परसेंट, तीन परसेंट। ये after six month for three months, after six month for three month कितना देगी जरा हिसाब, अगर पांच परसेंट हो गया सर प्रिंसिपल कितना है, पचास लाख, पचास लाख का कितना परसेंट डिफरेंस मिलेगा, तीन परसेंट। कितने मंथ का इंटरेस्ट मिलेगा, तीन महीने का। याद रखना जो डिफरेंस मिलेगा वो प्रेजेंट वैल्यू मिलेगा, और प्रेजेंट वैल्यू किससे करना पड़ेगा, पांच परसेंट से। तो तीन महीने का रेट देख लेते हैं, यहां से यहां पहुंचना तो तीन महीने पहले पहुंचना, तो पांच into three by twelve divided by hundred plus one, one point zero one two five, that's it. और इफेक्टिव कैसे, इफेक्टिव सर इधर से मिलेगा पांच और इधर से मिलेगा तीन, तो टोटल मिलाकर आठ परसेंट ही तो हो गया cost. This is effective rate of interest. अगर रेट हो जाएगा नौ परसेंट तो आप कह रहे थे आठ से कम जाएगा तो एफआरए बैंक हमको देगी, पर ये तो नौ है, ये तो ऊपर हो गया, तो उस कंडीशन में राम देगा, किसको देगा? राम देगा एफआरए बैंक को। कितना परसेंट? एक परसेंट। और प्रेजेंट वैल्यू किससे करेंगे? नौ परसेंट से करेंगे। इसमें कुछ समझाने वाली बात नहीं है, मेरे ख्याल से आप कैलकुलेट कर लोगे। ठीक है, इफेक्टिव रेट का आप देख लोगे, इफेक्टिव रेट मैं यहाँ नहीं करवाने वाला, यहाँ ठीक कर लेना यार, ये सब गड़बड़। रेट कितना हो गया? नौ परसेंट, तो यहाँ नौ परसेंट से डिस्काउंटिंग होगा। ठीक, ठीक है सर। एक क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर वन। ये क्वेश्चन इसलिए सेलेक्ट किया है, वैसे तो इस क्वेश्चन को मुझे करवाना ही नहीं चाहिए, पर ये क्वेश्चन इसलिए सेलेक्ट किया क्योंकि यार बुक का भी तो सर सीए के मटेरियल से भी तो एक आध क्वेश्चन करवा दो। F R F hedgers, hedgers का मतलब समझते हो ना, हेज कर रहा है वो, रिस्क को से बच रहा है। ठीक है, क्या शब्द लिखे हुए जरा देखिए, लिखा पार्कर एंड कंपनी को बोरो करना है, बोरो, ये लो जी, मैं ना ये डायग्राम बना लिया करूं। बोरो कब करना है सर? तीन महीने के लिए करना है। कब? In the coming six month, मतलब छह महीने बाद तीन महीने के लिए बोरो करना है, मतलब टोटल आज से कितना काउंट कर लीजिए, नौ महीने। ठीक है, करंट रेट ऑफ इंटरेस्ट हमारे किसी काम नहीं आने वाला, करंट रेट से हमें कुछ नहीं है, पर बोरो करने से डर किस बात का, कहीं रेट बढ़ ना जाए। Company want to hedge itself against increasing rate of interest. Company's banker quoted an FRA, bank है एफआरए बैंक, उन्होंने कोट किया है 9.30%। अगर 9.30% से ऊपर होगा तो नाम क्या है इसका, पार्कर एंड कंपनी, तो एफआरए बैंक किसको देगी, पार्कर एंड कंपनी को। कोई दिक्कत नहीं यहाँ तक, ठीक है। वो पूछ रहा है बताइए फाइनल सेटलमेंट अमाउंट, मतलब वही प्रेजेंट वैल्यू। अगर रेट कितना हो जाएगा, रेट हो गया यहाँ 9.6%। कौन किसको देगा sir, bank Parker and company को देगी। सवाल है कितना, दिस इज मोस्ट इंपॉर्टेंट। और कब सर मिलेगा, तो यहाँ कितना मिलेगा सर, जो भी हो 60 करोड़ का डिफरेंस कितना है, point three percent, point three percent कितने मंथ का, थ्री बाई ट्वेल्व। डिस्काउंटिंग कौन से वाले रेट से करेंगे, इस रेट से 9.6। फिर फैक्टर क्या आएगा, 9.6 into three by twelve divided by hundred plus one, one point zero two four. इससे डिस्काउंटिंग करोगे तो आंसर आ गया। अगर रेट हो गया 8.8, अगर रेट हो गया 8.8, हमने कहा था बढ़ेगा, पर ये क्या हो गया कम, तो इस कंडीशन में ये पर्सन इसको देगा। मेरे ख्याल से अब मुझे ज्यादा समझाने की जरूरत नहीं, ये फाइनल सेटलमेंट अमाउंट है। ठीक है जी। अगर आपको करना है F R A for hedging का, तो एकमात्र क्वेश्चन है जो करके जा सकते हो, ये वाला क्वेश्चन, पार्कर एंड कंपनी।
दूसरा है F R A for arbitrator, this is F R A for arbitrator. Sir इसको भी समझाओगे कि ये क्या लिखा हुआ है, कि क्या लिखा हुआ है, मैं उस पर नहीं जा रहा हूँ, पहले कॉन्सेप्ट पे जाता हूँ। और कॉन्सेप्ट मैं कैसे बना रहा हूँ, मैं एग्जाम्पल के थ्रू बना रहा हूँ। ठीक है सर, बनाते हैं। ये एक एग्जाम्पल लिया मैंने, अब समझने की कोशिश करना बिल्कुल बारीकी से कि क्या है F R A for arbitrator. Time लगेगा, ऐसे नहीं है कि यहाँ हो जाएगा, इसमें टाइम लगेगा बेटा, ये थोड़ा सा समझने वाली बात है, कॉम्प्लिकेशन है इसमें, थोड़ा सा दिमाग चलाना पड़ेगा। ठीक है, जो आपके पास है तभी तो सीए फाइनल में हो। ये एक पर्सन का नाम किया जाएगा राम, राम, ठीक। और राम को मान लो बैंक में पैसे जमा करना है, बोरो करने वाला भी एग्जांपल ले सकता हूं, मान लो जमा करना है, जमा करना है तो मान लो दो बैंक है, एग्जाम्पल है, मैं समझाते हुए काम करूंगा, बैंक ए बैंक बी। हम बैंक ए के पास गए, मैंने कहा राम के पास कितने महीने, कितने रुपए, मान लेते एक लाख रुपए, और राम को टोटल कितने महीने के लिए जमा करना है, बैंक में छह महीने के लिए जमा करना है। हम राम, राम जो है वो बैंक के पास गए और बैंक ए और बैंक बी, बैंक बी से पहले बात कर लेते हैं। मान लो बैंक बी से बोल रहे बैंक, बैंक सुनो ना, मुझे छह महीने के लिए जमा करना, बोले जमा कर दीजिए। मैंने कहा रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना, बोले पंद्रह परसेंट पर एनम आज से छह महीने के लिए। मैंने कहा ठीक है जी। अब मैं अपना, राम अपना हिसाब किताब कर रहा कि अगर मैं आज जमा करता हूं तो छह महीने बाद टोटल मिलाकर विथ इंटरेस्ट मेरे पास कितना पैसा आ जाएगा। तो सिंपल है, एक लाख पंद्रह परसेंट थोड़ी नहीं मिलेगा, वो तो साढ़े सात परसेंट मिलेगा ना। तो इसको हम ऐसे कर सकते हैं क्या, एक lakh into one point zero seven five, तो सर उस हिसाब से हमें मिलेगा एक लाख सात हजार पास। पर यार हम लोग तो सीए लोग हैं, हम एक बैंक से थोड़ी संतुष्ट हो गए, हम दूसरी बैंक में जाके बात करेंगे। हमने दूसरी बैंक से भी पता किया, हमने कहा सुनो बैंक है, बैंक है, आपके यहाँ पैसे जमा कर सकते हैं? बोले हाँ कर सकते हैं। मैंने कहा छह महीने के लिए जमा करना, बोले नहीं हमारा फ्लोटिंग रेट है। मैंने कहा फ्लोटिंग रेट, बोले लाइबोर जो है ना ये भी फ्लोटिंग ही है, पर बोले हमारा जो रेट है ना तीन तीन महीने में चेंज होता है। मैंने कहा मतलब यार कुछ भी बात करो, कहना क्या चाहते हो? बोले कहना बस इतना चाहते हैं कि आप पैसे जमा करोगे ना तीन महीने तक तो रेट ऑफ इंटरेस्ट आपका बारह परसेंट पर एनम होगा, और जैसे तीन महीने होगा ना फिर पता लगेगा कि यह रेट क्या हो रहा है। ठीक तीन महीने बाद आप छह महीने के लिए जमा करो, पर हम ये नहीं बोल रहे हैं कि छह महीने के लिए बारह परसेंट, छह महीने और छह महीने बाद, छह महीने सॉरी तीन महीने बाद, तीन महीने के लिए जमा कर दो, तीन महीने बाद फिर हम आपको बताएंगे कि रेट क्या होगा।
मैंने कहा रेट कम हो गए तो बोले फिर कम ब्याज मिलेगा, और रेट ज्यादा हो गया तो आपकी किस्मत ज्यादा, मतलब समस्या। मैंने कहा बैंक यार प्लीज छह महीने, बोले छह महीने के लिए यार रूल्स ही नहीं है हमारे यहाँ। इट मीन्स कि यहाँ जो समस्या है, यहाँ सिर्फ ये बैंक ए तीन महीने के लिए, छह महीने के लिए करवा सकती है, पर तीन महीने के लिए हमको फिक्स पता है कि हमको कितना मिलेगा, हमको कितना मिलेगा तीन महीने के लिए। अगर देखो यहाँ जमा करूँ तो एक लाख इंटू बारह परसेंट, बारह महीने का तो तीन महीने का तीन परसेंट, तो हमें यहाँ एक लाख तीन हजार मिल जाएगा। ये मुझे आज पता है कि तीन महीने बाद अगर इस बैंक में जमा करूँ तो एक लाख तीन हजार मिल जाएगा, पर इस बैंक में जमा करूँ तो मुझे दूसरी समस्या कि तीन महीने बाद जो एक लाख तीन हजार मिलेगा ना, उस पे रेट कितना मिलेगा मुझको नहीं मालूम। और मैं बैंक ए से पूछ रहा हूँ क्या आप, अ, मुझे अभी कॉन्ट्रैक्ट कर सकते हैं एग्रीमेंट की? बोले कोई एग्रीमेंट नहीं कर सकते। मैंने कहा फिर तो मेरे पास एक जुगाड़ है, और मैं गया एफआरए बैंक के पास। मैंने कहा एफआरए बैंक सुनो ना एक बात। बोले पूछो क्या पूछ रहे हो। मैंने कहा एग्रीमेंट होता है क्या? बोले होता है। मैंने कहा मुझे जो जमा करना है ना आपके यहाँ पैसा, वो तीन महीने बाद जमा करना, और कितने पीरियड के लिए? तीन महीने के लिए। मतलब मैं आपके यहाँ जमा करना चाहता हूँ एफआरए तीन महीने बाद तीन महीने के लिए, तो किस, क्या रेट क्या है आपके यहाँ जमा करने का रेट बता सकते हो क्या? बोले हाँ बता सकते हैं। आप कितना चाहते हो पहले ये बताओ। अब, अब ये इंपॉर्टेंट है, आप कितना चाहते हो पहले अपना तो देख लो। राम आपको चाहिए कितना? राम बोलता सुनो बैंक अभी आप चुप रहो, मैं थोड़ा हिसाब किताब कर रहा हूं। अब देखो हिसाब किताब कैसे कर रहा है यार, इधर से तो एक लाख सात हजार मिल रहा बैंक बी से, तो अगर मैं इधर जमा करूँ तो भी कम से कम लास्ट में मुझे एक लाख सात हजार पांच सौ तो मिलना चाहिए। तो अब मैं गया, मैंने कहा यार एक लाख तीन हजार बैंक से मैं जमा करूँगा तो मुझे एक सात पांच सौ चाहिए टोटल मिलाकर, तो एक्स्ट्रा इंटरेस्ट कितना चाहिए इस पीरियड का interest one zero seven five double zero minus एक लाख तीन हजार, तो सर मुझे तो चार हजार पांच सौ इंटरेस्ट चाहिए इस पीरियड का। तो मैं गया एफ आर ए बैंक के पास, मैंने कहा एफ आर ए बैंक मुझे कम से कम चार हजार पांच सौ इंटरेस्ट चाहिए। एफ आर ए बैंक बोल रही है नहीं नहीं रेट बताओ, रेट रेट। मैंने कहा रेट भी निकाल ले रहा हूं, चार हजार पांच सौ मुझे चाहिए एक लाख तीन हजार जमा करने पे इंटू हंड्रेड, पर ये रेट जो निकलेगा ये तो तीन महीने का निकलेगा और मुझे तो पर एनम बेसिस पे बताना पड़ेगा। ट्वेल्व बाय थ्री मुझे चाहिए कितना, four thousand five hundred divided by एक लाख तीन हजार इंटू सौ इंटू ट्वेल्व बाय थ्री, मुझे चाहिए कम से कम seventeen point four seven percentage. मैंने ये रेट छुपा के रखा है, मैंने इस एफ आर ए बैंक से बोला नहीं है। मुझे मन ही मान, मन में मालूम है कि कम से कम मुझे यहाँ से चाहिए seventeen point four seven percent.
मैंने कहा एफआरए बैंक बताओ ना आप कितना दे रहे हैं। एफआरए बैंक बोल रही है कि हम दे रहे हैं अठारह परसेंट पर एनम। मैंने कहा बैंक बी भाग जाओ यहाँ से, पागल हो, मैं यहीं जमा कर लूँगा अठारह परसेंट पे, क्योंकि यहाँ से जो आया जाएगा मुझे कम से कम कितना चाहिए, सत्रह परसेंट, सेवनटीन, और आप तो अठारह दे रहे हो, तो इधर जाओ। और मुझे ये एग्रीमेंट इससे कब करना, आज ही करना है, तो मुझे तो पक्का मालूम है, मैं मन ही मन में कर रहा हूँ यार एक काम करता हूँ ना, इधर जमा करता हूँ, ये तो मिलेगा ही मिलेगा, और इससे एग्रीमेंट भी आज ही कर लेता हूँ, तो ये तो मिलेगा मिलेगा। इट मीन्स मेरे पास पूरे छह महीने बाद यहाँ जो पैसा आ रहा है उससे ज्यादा आ जाएगा। लॉटरी लग गई। बताओ इसको, इसको क्या बोला जाता है? ये तो मैंने मन में सोचा कि यार कम से कम इतना चाहिए, इसको बोला जाता है theoretical F R, theoretical forward rate, theoretical. और ये जो इन्होंने बताया ना, इसका नाम क्या है? Actual F R A, actual F R A. तो क्या आप इसको देखकर डिसाइड कर सकते हो कि हमको जमा करना है कि नहीं? जमा बिल्कुल डिसाइड कर सकते हो, ठीक है। अब कुछ क्वेश्चन पूछ रहा हूं, आंसर देना। अब राम के मन में लालच आया और वो सोच रहा है यार थोड़ा दिमाग तो चलाते हैं, और दिमाग चलाने के लिए बैंक बी के पास गया। अब देखो कैसे दिमाग, उसको तो ये पता लग गया कि इधर जमा करने से फायदा दिख रहा है, आपको भी दिख रहा है ना यार, इधर जमा करने से फायदा दिख रहा है। अब राम ने दिमाग चलाया और बैंक बी से पूछा, सुनो सुनो बैंक बी, आपके यहाँ रेट क्या चल रहा है? बोले पंद्रह परसेंट। बोले पंद्रह परसेंट पे क्या मैं उधार भी ले सकता हूं कि आपसे? बैंक ने कहा हाँ सर, रेट तो उधार का अलग होता बेटे, क्वेश्चन में आपको इतना कॉम्प्लिकेटेड नहीं बनाकर देगा, रेट उधार का भी यही देगा, डिपॉजिट का भी यही देगा और इन्वेस्टमेंट का भी यही देगा, ठीक है। अगर अलग-अलग रेट दिया तो भी कोई मुश्किल नहीं है, तो भी हम काम कर लेंगे, पर अभी समझने की कोशिश करना मैं क्या कहना चाहता हूं। पहली बात, पहली बात, पहली बात, ये रेट निकाला कैसे, ये रेट कैसे निकाला सेवेंटी, इसका एक शॉर्टकट है, पहले ये समझ लो कि ये रेट कैसे निकाला, फिर आगे और बात करूँगा। दिस इक्वल टू दिस, तो मैं कर क्या रहा हूं सुनो, पहले, पहले ये समझ लो कि रेट कैसे निकाल रहे हैं। One point zero seven five, one lakh मैंने काट दिया, वन लाख मैंने कट कर दिया, one point zero seven five इधर का टोटल, और इधर का टोटल कितना आ गया सर वन पॉइंट जीरो थ्री, और इधर का कितना, यही तो निकालना है, वन प्लस आर. तो sir R is equal to, इसको इससे डिवाइड होगा, one point zero seven five divided by one point zero three minus one, minus one क्यों किया, ठीक है, और इंटू क्या कर देंगे, इंटू हंड्रेड, पर ये कितने महीने का, तीन महीने का, तो बारह महीने का कितना, इस तरह से निकाला जाता है, डायरेक्ट ये वाला रेट निकल जाए। चाहो तो इसको ऐसे रटवाया था मैंने, रटवाया था बोल रहा हूं, बड़ा वाला फैक्टर डिवाइडेड बाय छोटा वाला फैक्टर, आप ऐसे भी कर सकते हो। रेट निकालने का सिंपल सा ये वाला फॉर्मूला, ठीक है। यहां तक कोई दिक्कत है कि यहां तक कोई दिक्कत नहीं। अब मैं इसी क्वेश्चन में मैं आपको आर्बिट्रेज समझाने की कोशिश कर रहा हूं। आर्बिट्रेज एक बार समझ में आ गया तो बात समझ में आ जाएगी। मैंने कहा था ना यार टाइम लगेगा, प्लीज इसमें टाइम लगेगा, ठीक है सर, समझाओ आप। हम्म, बैंक बी से बात हो रही थी, क्या आप हमें उधार भी दे सकते हो? हाँ, तो मैंने बैंक बी से उधार ही ले लिया, उधार ही ले लो। और बैंक बी से बोला कि बैंक आपको मैं एक लाख सात हजार पांच सौ दूंगा। बैंक ने कहा ठीक है, हमें तो ब्याज से मतलब है। मुझे पक्का मालूम है बैंक बी से जो एक लाख रुपए आज उधार ले रहा हूं उसको छह महीने बाद मुझे एक लाख सात हजार पांच सौ रुपए वापस करने पड़ेंगे। यहां तो वो तो बात, तो एक लाख रुपए आज आ गया, किसके पास? राम के पास। करेगा क्या वो? इस बैंक में जमा कर देगा। और इस बैंक में, इस बैंक ने कहा कि ठीक है जमा कर रहा हूं लेकिन तीन महीने के लिए जमा कर सकते हो। मैंने कहा भैया तीन महीने के लिए ही जमा कर रहा हूं, आप चिंता मत करो, उसके बाद आपके पास से पैसे निकाल लूंगा। तीन महीने के लिए जमा किया उस एक लाख को, तो यहां एक लाख तीन हजार मुझे मिलेगा। और फिर यहां जमा करूंगा कितने परसेंट के हिसाब से, यहां जो भी है अठारह परसेंट के हिसाब से, तो तीन महीने का देख लूं, अठारह into three by twelve divided by hundred plus one into मतलब one point zero four five है इंटू एक लाख तीन हजार, तो मुझे यहां मिलेगा one zero seven six three five. और इसमें से मैं एक लाख सात हजार पांच सौ चुका दूंगा, तो जो बचेगा वो पक्का बचेगा भाई, पक्का। और मुझे आज ही मालूम है कि पक्का बचेगा। This is arbitrage gain, ठीक है। हाँ सर। सर एक बात और, अगर एफआरए बैंक बोलता है मान लो पंद्रह percent, actual FRA, actual FRA क्या इससे कम है? कम है, तो इधर क्यों इन्वेस्ट करोगे, इधर इन्वेस्ट करो। तो सर इधर से बोरो करेंगे, हाँ बस यही समझाने के, इस बैंक से हम बोरो कर लेंगे, कौन सी वाली बैंक से? बैंक ए से। तो कितना? एक लाख बारह परसेंट के हिसाब से, तो इस बैंक को हमें एक लाख तीन हजार देना पड़ेगा। इस बैंक से बोरो किया और इधर इन्वेस्ट कर दिया, ये तो पक्का हो गया कि इधर इतना मिलेगा ही मिलेगा, यहां से बोरो। अब फिर तीन महीने बाद जब इसको चुकाना होगा तो हमें एफआरए बैंक से बोरो कर लेंगे एक लाख तीन हजार, इसको चुका देंगे। तो अब एफआरए बैंक को कितना देना पड़ेगा? एक लाख तीन हजार, पंद्रह परसेंट तीन महीने का बोलो, पंद्रह into three by twelve divided by hundred plus one, one point zero three seven five, one point zero three seven five into एक लाख तीन हजार, तो हमें one zero six eight six two कुछ चुकाना पड़ेगा एफआरए बैंक को। कब? छह महीने बाद, ठीक है। इधर से इतना मिलेगा, इतना चुका देंगे, हमें फायदा फायदा, that's it, this is arbitrage, ठीक है।
ठीक है सर, बात हमको काफी कुछ समझ में आ गई है, तो कर चले आगे, अब टाइम कम है हमारे पास। तो यही मैंने क्वेश्चन बनाया था, इसमें तो मैंने आपसे, अ, आर्बिट्रेज मांगा नहीं था, बस मैंने कहा कि बताओ क्या होगा थियोरेटिकल एफआरए। और एक क्वेश्चन है, सिक्स मंथ लाइबोर दिया नौ परसेंट, नाइन मंथ लाइबोर दिया सिक्स मंथ लाइबोर मतलब ऐसा अगर हम डायग्राम बनाएँ, यहाँ सिक्स लिखे यहाँ नाइन लिखे, एक ये वाला ले लेते हैं, कितना परसेंट है रेट, बारह परसेंट, पर हम यहाँ फैक्टर लिखा करेंगे, नौ महीने का कितना जाएगा वन पॉइंट जीरो नाइन, ये फैक्टर लिखा। छह महीने का रेट क्या सर, छह महीने का रेट है, छह महीने वाला नौ परसेंट, नौ परसेंट, पर छह महीने का फैक्टर क्या जाएगा one point zero four five, और मुझे यहाँ का चाहिए तो दिस बड़ा वाला फैक्टर डिवाइडेड बाय छोटा वाला फैक्टर, तो थियोरेटिकल एफआरए निकल जाएगा, वो मैंने निकाला है seventeen point two two percent. ठीक है सर, पर आर्बिट्रेज का सर क्वेश्चन तो है नहीं है, है एकमात्र क्वेश्चन है आर्बिट्रेज का जो मैं आपको करवाने जा रहा हूं, और वो क्वेश्चन है ये, ये वाला क्वेश्चन है जो मुझे आपको करवाना है अच्छे से करना। ये क्वेश्चन पहली बार में देखने से ऐसा लगता है कि ये क्वेश्चन फॉरेक्स का है, पर ये फॉरेक्स का नहीं है, ये एफआरए का क्वेश्चन और बहुत अच्छा क्वेश्चन है। एक बार देखिए कि क्या लिखा हुआ है, पढ़ें। तो following market data is available, dollar और येन का रेट दे रखा है एक सौ सोलह, यहां से ऐसा लग रहा forex. Deposit rate per annum है, ये पर एनम थ्री मंथ वाला है और सिक्स मंथ वाला है। अगर थ्री मंथ के लिए जमा करो, एक बार लिख लूं क्या, हाँ सर ऐसा लिखो ना, डॉलर की बात करो तो इसको ऐसे लिख सकते हैं जीरो थ्री सिक्स। अगर थ्री मंथ, अगर सीधा छह महीने के लिए जमा करो तो पांच परसेंट पर छह महीने का कितना हो जाएगा वन पॉइंट जीरो टू फाइव, ढाई परसेंट। और अगर तीन महीने के लिए जमा करते तो फोर पॉइंट फाइव, तो फैक्टर देखिए four point five into three by twelve divided by hundred plus one, one point zero one one two five. तो ये वाला रेट निकाला, यही पूछेगा, पर आगे पढ़ लेते हैं। जैपनीज येन का, अभी डॉलर के येन का देखो point two five, point two five, तो पॉसिबल ही नहीं है यहाँ फ्यूचर का रेट निकालना। F R A agreement yen for nil, ये हमारे काम का नहीं है। F R A agreement yen for nil हमारे काम का क्या है, डॉलर। मांगा क्या है जरा पढ़ना। पॉइंट नंबर वन बोल रहा है what should be three month F R A rate, ये वाला रेट बताइए एट थ्री मंथ फॉरवर्ड, तीन महीने बाद, तीन महीने बाद तीन महीने का रेट बताइए, वो हमको निकालना पड़ेगा। वही किया होगा मैंने, ये वाला फैक्टर डिवाइडेड बाय ये वाला फैक्टर, तो आंसर कितना आ गया five point four four percent per annum. Calculation आप कर लीजिए, कोशिश ये करना वीडियो पॉज करके कैलकुलेशन करोगे तो ज्यादा मजा आएगा, ठीक है।
पहले पॉइंट में दिक्कत नहीं है ना आपको? यस। दूसरा पॉइंट चले, पॉइंट नंबर टू, ये भी समझने वाला है। एक रेट दे रखा है छह महीने वाला, कितना? पांच परसेंट। एक रेट दे रखा बारह महीने वाला, सिक्स पॉइंट फाइव परसेंट। छह, एक बारह महीने वाला वन पॉइंट जीरो सिक्स फाइव और छह महीने वाला। तो एक बार देख ले कि कैसे किया होगा, ये किया, ये है बारह महीने वाला और ये है छह महीने वाला। तो क्या ये वाला रेट निकाल सकते हैं? इसको मैं काट रहा हूं, क्या ये वाला रेट निकाल सकते हैं? निकाल सकते हैं सर, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। ये बड़ा वाला फैक्टर डिवाइडेड बाय छोटा वाला फैक्टर, और आंसर कितना आ गया? Seven point eight zero percent. बस ये मुझे चाहिए था सर। आंसर आ गया थियोरेटिकल एफआर seven point eight zero percent. अगर इधर वाले रूट से जाता हूं कम से कम मुझे seven point eight zero percentage चाहिए। बैंक ने क्या कोट कर रखा? अब bank is quoting six into twelve, छह महीने बाद एफ आर ए रेट दो रेट दे रखा, सिक्स पॉइंट फाइव जीरो और six point seven five, six point five zero. अब ये समझने की कोशिश, अब इसको मैं मिटा दूं। मैंने कहा एफ आर ए बैंक बताओ छह महीने बाद क्या। एफ आर ए बैंक बोल रही सुनो छह महीने बाद, अ, जमा करने का रेट ये है और उधार लेने का रेट ये है। मैं कंपैरिजन, मुझे जमा करना है कि उधार कर लेना, किससे कंपैरिजन करूंगा? इससे कंपैरिजन करूंगा। अब मैं सोच रहा हूं ये जो रेट्स है ये कम है कि ज्यादा है? सर ये तो कम है, ये तो कम है सर, जबकि आपको सेवन पॉइंट एट जीरो चाहिए। तो यार यहां से उधार ले लेते हैं ना, कम है तो उधार ले लो। क्या एक्चुअल फॉरवर्ड रेट कम है इससे? यस, तो उधार ले लीजिए। और उधार लोगे तो किस पे लेंगे? इस पे उधार लेंगे। ये फाइनल हो गया सिक्स पॉइंट सेवन फाइव, भाई उधार लोगे तो सिक्स पॉइंट। अब मैं सोच रहा हूं क्या करते, अब आराम से सोचते। सर हम उधार लेंगे, कुछ दिया नहीं है क्वेश्चन में, तो हम उधार कितना ले? एक डॉलर ले लेते, एक लाख डॉलर भी ले सकते हो। इंस्टीट्यूट ने एक डॉलर से उधार लिया, ठीक है सर, हम पहले यहां से उधार लेते हैं, डॉलर वन उधार ले लिया और हमने यहां जमा कर दिया, यहां इन्वेस्ट कर दिया, इन्वेस्ट। तो डॉलर वन जो है इन्वेस्ट करने पे यहां हो जाएगा dollar one point zero six five, यहां तो कोई दिक्कत नहीं है। अब जो उधार लिया उसको यहां तो चुकाना पड़ेगा, यस सर यहां चुकाना पड़ेगा dollar one point zero two five. पर यहां जब इस बैंक को चुकाओगे तो उधार किससे लोगे? एफआरए बैंक, और एफआरए बैंक से बोलेंगे हम यहां वापस कर देंगे कितने? सिक्स पॉइंट सेवन फाइव पर छह महीने का factor six point seven five into six by twelve divided by hundred plus one, one point zero three three seven five into one point zero three three seven five. तो बताओ एफआरए बैंक को कितना वापस करोगे? Into one point zero two five. Sir वापस करेंगे dollar one point zero five nine, zero six zero ले लेता हूं।
इतना हमने जो जमा किया था इतना आएगा, इतना देना पड़ेगा, तो हमें प्रॉफिट कितना का हो जाएगा, हमें प्रॉफिट हो जाएगा पॉइंट जीरो फाइव डॉलर का। That's it. यही सारा प्रोसेस है। आर्बिट्रेज में एक्शन कैसे लेंगे ये बताना, ये आपको लिखना पड़ेगा। मैं जैसे सॉल्व कर दिया वैसे सॉल्व नहीं कर सकते, प्रेजेंटेशन इंपॉर्टेंट है। आप सीए फाइनल वाले बच्चे लिखते नहीं है, लिखना है सर, लिखना है। तो एक्चुअल एफआरए क्या कम है? यस कम है तो बोरो करो, बाई करो या बोरो करो। आज क्या करोगे, ये लिखा एक डॉलर उधार लेंगे सर पांच परसेंट के हिसाब से, उसको हम इन्वेस्ट कर देंगे साढ़े छह परसेंट के हिसाब से, और एक कॉन्ट्रैक्ट भी करेंगे सिक्स पॉइंट सेवन फाइव। कब उधार लोगे? छह महीने बाद, छह महीने के लिए। After twelve month cash inflow आएगा और कैश आउटफ्लो जाएगा ये, और इस पे फिर आंसर आ जाएगा पॉइंट, ये अब ठीक कर लेना पॉइंट जीरो फाइव, अब देख लेना वापस। ठीक है जी, एफ आर ए खत्म हो गया। दोनों दो ही क्वेश्चन करवाए, एक हेजिंग का क्वेश्चन और एक आर्बिट्रेज, दोनों क्वेश्चन आपको। एफ आर ए में टाइम लगना था, जितना लगना था लगा दी, अब ज्यादा टाइम नहीं लगेगा। ठीक है जी, कैप कॉलर फ्लोर में कुछ है नहीं है तो ज्यादा टाइम लगेगा। चले आगे, यस चलो जी आगे बढ़े। तो अब पार्ट नंबर वन के अलावा अब बात करते हैं हम पार्ट नंबर टू की, जिसका नाम है इंटरेस्ट रेट गारंटी, या फिर क्या बोल रहे हैं हम, फ्रैक्शन। इसको समझना पड़ेगा एक्चुअली, एकमात्र क्वेश्चन है, आपको करना होगा, एक ही क्वेश्चन है, छोड़ नहीं सकते, करना पड़ेगा। जिसमें, अ, इंस्टीट्यूट ने स्टडी मैट में सिर्फ एक एक क्वेश्चन डाला है, वो आपको करना ही पड़ेगा। सर ये है क्या? कुछ नहीं है भाई, बड़ी सिंपल सी बात है। फिर से बोलूं, इसका नाम क्या है सर? राम, बिल्कुल। और इसको, ये कौन सा पीरियड है? जीरो। आज से तीन महीने बाद बैंक से उधार लेना है, और कितने महीने के लिए उधार लेना है? छह महीने के लिए। ये तो ठीक है, हमको पता है सर। और क्योंकि इसको बोरो करना है तो इसको किस बात का डर है? कहीं रेट बढ़ ना जाए। तो ठीक है सर, एक बैंक आ गई जिसका नाम है एफआरए बैंक, और एग्रीमेंट हो गया आठ परसेंट। मन से बोलूं आठ परसेंट से ऊपर होगा, मान लो दस परसेंट होगा, दस परसेंट तो एफआरए बैंक राम को देगी। बोरो करना है तो आठ परसेंट से ऊपर हुआ तो एफआरए बैंक राम को देगी। लेकिन सवाल है कि सर अगर आठ परसेंट की जगह छह परसेंट हो गया तो एफआरए में क्या होता था? एफआरए में होता था राम एफआरए बैंक को देगा। अब ऐसा नहीं होगा। इट मीन्स अब एफआरए बैंक ये बोल रही है कि सुनो राम, आपके पास एफआरए के साथ आपके पास ऑप्शन भी है, ऑप्शन।
गारंटी दे रहा है कि हम गारंटी इस बात की दे रहे हैं कि आठ परसेंट से ऊपर नहीं लगेगा। ऑप्शन का मतलब कहा सब समझ पाओ कि सर ऑप्शन का मतलब तो ये है कि अगर 10 परसेंट से सॉरी आठ परसेंट से ऊपर जाएगा तो एफआरए बैंक राम को देगा, यहाँ तो तक तो बात समझ में आती है। लेकिन अगर छह परसेंट हो गया तो अब राम के पास ऑप्शन है, राम आपको डिफरेंस एफआरए बैंक को देने की जरूरत नहीं है। This is fraction बोलते हैं इसको, या इसे इंटरेस्ट रेट गारंटी, कुछ नहीं कर। सर ये तो बड़ा सिंपल है, मतलब अगर राम को इंटरेस्ट लगा तो आठ परसेंट लगेगा या उससे कम लगेगा, उससे ज्यादा किसी भी हालत में, उससे ज्यादा नहीं लगेगा, उससे कम लग सकता, मतलब ऑप्शन समझ गए हो ना। यस, डिफरेंस कभी भी नहीं आएगा। सर ऐसे में एफआरए बैंक को क्या फायदा है? इस कंडीशन में राम को प्रीमियम देना होता है, किसको? एफआरए बैंक को। जबकि हमने एफआरए पढ़ रखा था ना, इंटरेस्ट रेट गारंटी में प्रीमियम देना होगा, लेकिन जो एफआरए पढ़ा था उसमें प्रीमियम वाली बात ही नहीं थी। डिफरेंस या तो हम एफआरए बैंक को देगी या एफआरए बैंक हमको देगी, लेकिन यहाँ, यहाँ क्या होने वाला, यहाँ सर कुछ नहीं वाला, या तो एफआरए बैंक हमको देगी या तो कुछ नहीं देगी, लेकिन बदले में हमें शुरू में क्या लगेगा, प्रीमियम लगेगा लगेगा, दैट्स इट, और कुछ नहीं। सर ये एक प्रकार से ऑप्शन की तरह हो गया, आप ऐसा बोल सकते। तो क्वेश्चन ले रहे हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स, यही एकमात्र क्वेश्चन है आपको इंटरेस्ट रेट गारंटी का, तो आपको करना पड़ेगा, इसमें एफआरई भी जुड़ा हुआ है। पढ़े एक बार क्वेश्चन को। यस सर, देखो टू कंपनीज जिसका नाम, एक का नाम है एबीसी और एक का नाम है XYZ, approaches the DEF bank for forward rate agreement. They want to borrow a sum of rupees 100 crore. 100 करोड़ चाहिए। कब चाहिए? After two years for a period of one years. अगर मैं यहाँ लाइन खींचूं तो ये आ गया जीरो, ये आ गया दो साल और ये आ गया तीन साल। दो साल बाद एक साल के लिए, यही बोलना चाहता है। यस सर। और कौन सी, दोनों ही बैंक है एक्स वाई जेड और एबीसी, और हालाँकि यहाँ यील्ड दे रखा और यील्ड का मतलब और रेट का मतलब अलग-अलग होता है, पर अभी यहाँ ज्यादा दिमाग मत चलाओ, जो चलाना मैं एक टॉपिक करवाऊँगा सिक्योरिटी वैल्यूएशन, उसमें चला लेना। यील्ड और फॉरवर्ड रेट अलग-अलग होता है, मैं सिर्फ आपको यील्ड का, अब मैं सीधा रेट ले रहा हूँ। सर सबसे पहले एक्स वाई जेड मांगा क्या, difference in yield curve is due to lower, बोले इसका लोअर क्रेडिट रेटिंग है इसलिए रेट ऑफ इंटरेस्ट ज्यादा है, ठीक है। पॉइंट नंबर वन इंपॉर्टेंट है, क्या मांग रहा है, you are required to calculate the rate of interest DEF bank, rate of interest कितना कोट करेगा डीईएफ बैंक, कब, दो साल बाद तीन साल के लिए, using the company's yield information as quoted above. Company की जो यील्ड इंफॉर्मेशन है उसको यूज करके बताइए कि दो साल बाद एक साल के लिए फॉरवर्ड रेट क्या आएगा। बहुत ज्यादा मुश्किल नहीं है।
ये वाला रेट हमको मालूम है पूरे तीन साल वाला, पहले X Y Z four point four eight, तो हम इसको one point zero four four eight ये पर एनम है तो पावर थ्री कर सकते हैं, कंपाउंडिंग लेंगे, ठीक है सर। और दो साल का रेट पता है क्या? हाँ सर ये भी पता है, ये फोर पॉइंट, तो हम इसको ले सकते हैं one point zero four two zero, power क्या ले सकते हैं टू, तो क्या यहाँ का निकाल सकते हैं? यस, जैसे इसका निकालेंगे वैसे ही किसका निकालेंगे, एबीसी का। तो पहला काम क्या है, फॉरवर्ड रेट निकालने के लिए बोला तो मुझे ऐसा लगता है फॉरवर्ड रेट आप निकाल सकते, ठीक है जी। तो वही काम किया है, यहाँ थोड़ा सा मिसप्रिंट हुआ है तो आप चेक कर लीजिएगा, 1.0448 लिखा है, ये गलत है, 1.0420 होना चाहिए। और बाकी ये तो ठीक है, यहाँ पावर क्या होना चाहिए, यहाँ पावर थ्री होना चाहिए, बस ये गलती हुई थी, यहाँ पावर थ्री होना चाहिए, यहाँ पावर टू होना चाहिए। खैर मैंने वहां करवा दिया। आंसर 5.04% पर it means वो ये कहना चाहता है यहाँ का जो रेट होना चाहिए वो होना चाहिए 5.04% पर एनम फॉरवर्ड रेट। ऐसे ही किसका निकालोगे, एबीसी, इसमें पावर थ्री हो जाएगा, इसमें पावर टू हो जाएगा, तो वन ईयर फॉरवर्ड रेट हो जाए, आ जाएगा आफ्टर टू इयर्स। तो कोई दिक्कत है क्या? सब कोई दिक्कत नहीं। आंसर कितना आएगा इसका, 6.38%। प्लीज वीडियो पॉज करके थोड़ा कैलकुलेटर चला लेना, मैं नहीं चला सकता यहाँ, मैं कैलकुलेशन सिखाने थोड़ी ना आया हूँ, मैं तो कॉन्सेप्ट और रिवीजन करवाने आया हूँ। प्लीज चला लेना कैलकुलेटर, ठीक है जी भाई, कर लेना। एक तो सो जाओगे सुनते सुनते, और दूसरा यार जब तक कैलकुलेटर, हम सीए लोग जब तक कैलकुलेटर नहीं चलाते हैं ना, मजा नहीं आता है एक्चुअली, लगता ही नहीं कि हम कुछ, हम तो ऐसा लगता है कि हम थियोरी पढ़ रहे हैं। प्लीज कैलकुलेटर चलाओ, ठीक है सर, यहां तक तो ठीक, इसमें कोई दिक्कत नहीं। अब पॉइंट नंबर टू के लिए मैंने ये क्वेश्चन करा, पॉइंट नंबर टू, अब पढ़ना point number two. Suppose bank offer interest rate guarantee, पर उसके लिए प्रीमियम देना होगा, और प्रीमियम कितना देना होगा, 0.1% ऑफ अमाउंट ऑफ लोन। ये तो प्रीमियम जाएगा जाएगा, चाहे रेट कुछ भी क्यों ना हो। You are required to calculate the interest rate payable, और किसकी बात करना, सिर्फ एक्स वाई जेड जिसका निकालना। If interest rate in two years four point four point five percent हो जाए, फाइव पॉइंट फाइव परसेंट, आप सुनोगे ध्यान से। यहां रेट बात सिर्फ किसकी हो रही, बोले एबीसी को भी भूल जाइए, X Y Z, X Y Z rate क्या हो सकता है, बोले रेट हो सकता है फोर पॉइंट फाइव जीरो परसेंटेज, और रेट क्या हो सकता है, रेट हो सकता है फाइव पॉइंट फाइव जीरो परसेंटेज। ठीक, हमें क्या निकालना है, हमें निकालना, you are required to calculate the interest payable, मतलब अमाउंट में काम करना है, इंटरेस्ट पेबल अमाउंट में निकालना, ठीक है, सुनोगे ध्यान से। अब बात क्या है, ये इंटरेस्ट रेट गारंटी।
तो सर हमने इंटरेस्ट रेट गारंटी खरीदा है, यस, कितने परसेंटेज में? एक्स वाई जेड का दो साल बाद एक साल का रेट एक्चुअल में नहीं दिया है, तो ये जो रेट निकाला था हम 5.04% हम इसी को यूज करेंगे। हम ये कहेंगे कि ये जो डी ई एफ बैंक है इसने हमको गारंटी दिया हुआ है कि आप चिंता ना करो, 5.04% से ऊपर हो जाएगा तो जो भी डिफरेंस है हम आपको दे देंगे। ठीक सर, अगर रेट हो गया 4.50%, 4.50%, तो मुझे जिस बैंक से मैं उधार ले रहा हूं उसको तो मुझे 4.50% देना ही पड़ेगा, और सर साथ में प्रीमियम भी कितना अमाउंट बोला 0.1%, वो भी देना पड़ेगा, अमाउंट में निकाल लेंगे सर। और क्या मुझे इधर भी डिफरेंस देना पड़ेगा क्योंकि बढ़ गया? नहीं देना पड़ेगा क्योंकि आपने प्रीमियम पे किया है, ये इंटरेस्ट रेट गारंटी है। अगर एफआरए होता तो मुझे देना पड़ता। अगर सर 5.50% हो गया रेट तो मुझे दूसरे बैंक से तो 5.50% पे उधार लेना ही पड़ेगा, मतलब मुझे 5.50% देना पड़ेगा और प्रीमियम तो देना ही पड़ेगा, पर जो भी डिफरेंस है 5.50 माइनस 5.04, ये जो भी डिफरेंस है मुझे इससे वापस मिल जाएगा। गारंटी थी कि 5.04% से ऊपर जाएगा तो ये वाली पार्टी हमको दे देंगे, दैट्स इट। बस ये जो मैंने किया है ये मैंने परसेंटेज में किया और आपको किसमें निकालना पड़ेगा, अमाउंट में निकालना पड़ेगा। एक बार देख लें, हाँ जी, कितने पे बात हो चुकी है, 5.04% से ऊपर जाएगा तो सोचेंगे। तो रेट क्या हो गया, 4.50% भी हो सकता है, 5.5 जितना भी होगा हमें दूसरे बैंक को इंटरेस्ट तो देना पड़ेगा। कितने का लोन, लोन है, 100 करोड़ का 4.50% उधार लिए तो देना तो पड़ेगा इंटरेस्ट, एक साल की बात है तो इंटरेस्ट जाएगा। डिफरेंस अमाउंट क्या यहां मुझे देना पड़ेगा? नहीं, पर क्या यहां मुझे मिल जाएगा? यस। यहां थोड़ा सा मिसप्रिंट है, चेक करोगे डिफरेंस कितना मिलेगा। एक्चुअल में ये हो गया तो 5.50 माइनस 5 पॉइंट ये 04 है इनटू कितना परसेंटेज, परसेंटेज इंटू पर, जो भी परसेंटेज है कितने, कितने का निकालना है, 100 करोड़ का। 100 करोड़ पे वहां हजार हो गया, 5.5 माइनस 5.04 इंटू 100, तो 0.46 करोड़ मुझे मिल जाएगा। तो मिल जाएगा तो माइनस में क्यों लिखा, क्योंकि मैं आउटफ्लो निकाल रहा हूं, मुझे इतना ब्याज देना पड़ेगा जिस बैंक से मैं उधार ले रहा हूं, पर उधर से मुझे गारंटी का जो है वो डिफरेंस मिल जाएगा। और प्रीमियम तो आपको देना ही पड़ेगा, आप कुछ भी क्यों ना कर।
तो टोटल मिलाकर यहाँ देखो, यहाँ मुझे टोटल मिलाकर 4.60 करोड़ देना पड़ रहा है। और यहाँ देखो, यहाँ सर एक तो 5.50 करोड़ देना पड़ रहा है, पर इतना डिफरेंस मिल जाएगा, तो आंसर आ जाएगा। अगर मुद्दे की बात करूँ, इंटरेस्ट रेट गारंटी में क्या है, कुछ नहीं है, बस फॉरवर्ड रेट एग्रीमेंट की तरह है जिसमें हमें उधर से मिलेगा पर हमें डिफरेंस देना नहीं पड़ेगा बस, और साथ में प्रीमियम देना पड़ता सर। तो ये तो कैप कैप की भी बात होगी, इंटरेस्ट रेट कैप में जब कैप करवाऊंगा तब वो बात करूंगा। क्यों बात करूं, कर लिया है मैंने रेगुलर क्लास में, जब करवाया हूं क्लास उस मैटर पे मैं डिस्कशन नहीं करूंगा। ठीक है जी, यही टॉपिक था इंटरेस्ट रेट गारंटी में। अब मैं आगे चल रहा हूं और मैं बात कर रहा हूं इंटरेस्ट रेट फ्यूचर, जिसको बोला जाता है यूरो डॉलर फ्यूचर। क्यों बोला जाता है, क्यों बोला जाता है, कैसे आया ये, किस तरह से काम होता है, इन सब बातों पे मैं चर्चा नहीं करूंगा, सिर्फ काम की बात करूंगा। मैं क्वेश्चन बनाने की कोशिश करूंगा, क्वेश्चन समझाने की कोशिश करूंगा। तो सुन लीजिए क्या होता है इंटरेस्ट रेट फ्यूचर। जहां फ्यूचर बात होगी वहां बात किसकी होगी, बात होगी सर स्टॉक एक्सचेंज की। स्टॉक एक्सचेंज की बात होगी, जहां भी फ्यूचर आएगा वहां बात स्टॉक एक्सचेंज की होगी। अभी सुनो, फिर से क्या लिखूं सर, राम ही लिखोगे और क्या है। यस, राम मेरा किरदार है और राम को लेकर ही बात करूं। अब बताओ सर, राम को उधार लेना है, आज उधार लेना तो बात ही नहीं है, उधार लेना तीन महीने बाद, ठीक है सर ये तो याद हो गया तीन महीने, और बोल दो छह महीने के लिए, बिल्कुल सही छह महीने, मतलब यहाँ कितना आ गया। और रेट राम को क्या लग रहा, क्योंकि राम को बोरो करना है, तो सर इसको किस बात का डर है, कहीं रेट बढ़ ना जाए, कहीं रेट बढ़ ना जाए भाई, जिस भी बैंक से ले रहे हो समस्या तो यही है ना, कहीं रेट बढ़ गया तो दिक्कत में पड़ोगे आप। हम फ्यूचर में क्या पढ़ रहे थे सर, फ्यूचर से हेज कैसे करते थे, फ्यूचर हेजिंग बोलते सर, जिस बात का डर है उसी में शर्त लगाते हैं ना। मैं गया, कहां गया, मैं गया सर स्टॉक एक्सचेंज, स्टॉक एक्सचेंज, और मुझे ऐसा लग रहा था कि यार रेट बढ़ सकता है, तो मैं गया बैंक के पास, मैंने कहा रेट क्या चल रहा है आपके यहाँ बैटिंग करने का, तो उन्होंने कहा रेट जो चल रहा है ना वो कौन से वाला, मैंने कहा तीन महीने बाद छह महीने वाला रेट क्या चल रहा है ये बताओ, तो बोल रहा छह परसेंट, मतलब छह परसेंट मैं बैटिंग क्या करूंगा, लॉन्ग पोजीशन सर छह परसेंट से बढ़ेगा लॉन्ग पोजीशन।
इट मीन्स अगर छह परसेंट से ऊपर जाएगा तो मैं, मुझे ये डिफरेंस दे देगा, और छह परसेंट से नीचे गया तो मैं इसको डिफरेंस दे दूँगा। मतलब मुद्दे की बात है सर, ये तो एफ आर ए ही है। हाँ जी एफ आर ए, बिल्कुल हंड्रेड परसेंट एफ आर ए, पर इसमें सेटलमेंट जो है वो प्रेजेंट वैल्यू नहीं होता, सेटलमेंट लास्ट में होता है। तो सर इसमें है ही क्या, ये तो बड़ा सिंपल एफ आर ए जैसी है, बस स्टॉक एक्सचेंज के साथ। अब लेकिन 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 सुनो ना बच्चों, स्टॉक एक्सचेंज इस तरह से रेट में बैटिंग नहीं करता, वो ट्रेजरी बिल या बॉन्ड्स में बैटिंग करता है। सर समझाओ बॉन्ड्स क्या है। अगर किसी बॉन्ड्स पे आपको छह प्रतिशत, ये टी बिल ले लो, मनी मार्केट इंस्ट्रूमेंट पढ़ा नहीं होगा, टी बिल की बात करो। अगर टी बिल में ट्रेजरी बिल होता क्या है सर, डिस्काउंट पर इश्यू होता है। मान लो कोई ट्रेजरी बिल में छह परसेंट की कमाई हो रही है, इसका मतलब ये हो गया कि ट्रेजरी बिल है तो फेस वैल्यू सौ, पर इश्यू कितने में हुआ होगा 94। फेस वैल्यू सौ मान के चलो, हमेशा टी बिल का फेस वैल्यू सौ। इसका मतलब ये है कि टी बिल जो है वो यहाँ छह प्रतिशत कमा कर देगा। कोई दिक्कत है यहाँ तक? नहीं सर, छह परसेंट कमा कर देगा। और अगर टी बिल फ्यूचर में 93 हो गया तो बोलो रेट क्या हो गया, rate of interest. Sir rate of interest हो गया सात परसेंट। बोलो आप जीते की हारे? जीत गए ना सर, छह परसेंट से बढ़ना चाहिए और सात परसेंट हो गए तो हम जीत गए। लेकिन सवाल यह है कि इसमें बैटिंग नहीं करनी है, हमें तो इसमें बैटिंग करनी है। तो इसमें क्या बोलेंगे सर, इसमें हम बैटिंग कर रहे हैं लॉन्ग पोजीशन, रेट बढ़ेगा, पर इसकी बात करो ना तो सर बॉन्ड्स क्या है, अपोजिट होता है, टी बिल अपोजिट है, अपोजिट दिख रहा है। अगर 94 है तो रेट ऑफ इंटरेस्ट छह परसेंट, अगर 93 हो गया बिल का रेट, मतलब रेट ऑफ इंटरेस्ट बढ़ गया ना यार। ये समस्या, उल्टा सोचना पड़ेगा। इट मींस अगर कोई कहेगा यहाँ बैटिंग करो तो यहाँ हम क्या करेंगे, शॉर्ट पोजीशन, शॉर्ट पोजीशन या सेल करके भी लिख सकते हैं, शॉर्ट डाउन साइड बैटिंग करना पड़ेगा। जब भी आपको ऐसा लग रहा है रेट बढ़ रहा है तो आप स्टॉक एक्सचेंज में जो शर्त लगा रहे हैं वो लॉन्ग पोजीशन, रेट बढ़ने का है, पर उसका अपोजिट होता है। आपको शर्त इसमें नहीं लगानी है, शर्त इसमें लगानी है। मतलब आपको कौन सा पोजीशन लेना पड़ेगा, शॉर्ट पोजीशन लेना पड़ेगा। बच्चों को यही दिक्कत आती है, बच्चों को क्या दिक्कत आती है, वो बोलते हैं यार इंस्टीट्यूट ने उल्टा कर रखा, वो क्यों उल्टा करेगा, उसने सही कर रखा, बस आपको सोचना पड़ेगा। तो मुझे इसमें बैटिंग करनी नहीं है, मैं चलो मैंने बोरो किया तो मैं शर्त लगाने के लिए तैयार था कि छह परसेंट से ऊपर जाएगा, पर टी बिल का रेट दिया 94 परसेंट, तो मैं इसमें कौन सा पोजीशन ले लिया, मैंने शॉर्ट पोजीशन ले लिया, या इसको आप सेल फ्यूचर भी बोल सकते हो, शॉर्ट पोजीशन या सेल फ्यूचर, या अपने डेरिवेटिव में पढ़ रखा है। सर मान लो तीन महीने बाद रेट 93 हो गया, आपने शर्त क्या लगाया था कि शॉर्ट पोजीशन लिया था, कम होगा और वाकई कम हो गया, तो बोलो आपको कितने परसेंट की कमाई है, एक परसेंट जीत गए।
या फिर इसको कंपैरिजन ऐसे करते 93 हो गया मतलब 7% हो गया मतलब 1% जीत गया, पर इसके विषय में नहीं सोचना है आपको, इसके विषय में सोचना है, आपको थोड़ा उल्टा सोचना पड़ेगा। उल्टा ऐसे सोचेंगे, सोचना पड़ेगा भाई। सर हम बोरो कर रहे हैं, हमें डर किस बात का है सर, रेट बढ़ ना जाए, मतलब टी बिल का रेट कम ना हो जाए, तो हम कौन सा पोजीशन लेंगे, हम इसमें पोजीशन नहीं लेंगे, हम इसमें पोजीशन लेंगे, तो हमको शॉर्ट पोजीशन लेना पड़ेगा, दैट्स और कुछ नहीं है इसमें। ठीक है सर, तो ये सब पढ़ लेंगे कि पढ़ लेना बेटे, इसमें कुछ है नहीं है। मैं सीधा आ रहा हूं क्वेश्चन नंबर 7 जो मुझे करवाना था। क्वेश्चन नंबर 7 क्या लिखा हुआ जरा देखिए, लिखा, ये अच्छा क्वेश्चन है, इलेक्ट्रा स्पेस। बच्चे इसको छोड़कर जाते हैं इस क्वेश्चन को, क्यों छोड़ के जाते हैं मुझे आज तक समझ में नहीं है, पर करना है आपको, एग्जाम में आया हुआ एक बार। लिखा Electra Space is consumer electronic wholesaler, the business of the firm is highly seasonal in nature. 6 महीने में in the in 6 month of year firm के पास बहुत कैश पैसा रहता, बहुत कैश रहता है क्रिसमस के आसपास, पर दूसरे 6 महीने में कैश का प्रॉब्लम होता है, हमें उधार लेना पड़ता है, leading to borrowing of money to cover, cover up its exposure for running the business. समस्या ये, 6 महीने पैसे ही पैसे, 6 महीने पैसों का problem. It is expected that, और फर्म को लग रहा है कि हमको पैसे उधार लेने पड़ेंगे। उधार कितना लेना पड़ेगा? 50 मिलियन। पर कब लेना पड़ेगा? 6 महीने के लिए, for entire period of slack season. लेकिन कब लेना है? आने वाले 3 महीने में। इट मीन्स जो हमारे काम की चीज है, कंपनी यहां है, कंपनी ऐसे बना दो, राम बोल दो राम। उधार कब लेना है? 3 महीने के लिए। कब? आने वाले 3 महीने बाद हमें उधार चाहिए। बोरो की बात हो रही है, ठीक। कितना? 50 मिलियन, आप देख लो। कब? 3 महीने बाद। कितने पीरियड के लिए? 6 महीने के लिए। अगर मैं सीधी सीधी बोलूं, three into nine F R A हमारे काम का होगा अगर एफ आर ए की बात। तो सर स्पॉट रेट हमारे काम का नहीं है, आज का रेट थ्री इंटू सिक्स हमारे काम का कि नहीं? 3 महीने बाद, 3 महीने के लिए, हमें 3 महीने के लिए थोड़ी ना उधार चाहिए, 3 महीने बाद हमें 6 महीने के लिए उधार चाहिए, तो उधार का रेट ये वाला रेट हमारे काम का है 5.94%। ठीक है जी, ठीक है सर, आगे बढ़ रहा हूं। ये बात कर रहा फ्यूचर की, मैं अभी डिस्कस कर रहा हूं इस मैटर पे, ये फ्यूचर वाली बात है, इस मैटर पे मुझे डिस्कस करना थोड़ा सा रुक के करूंगा, मैं यहां आ जाऊं। You are required to determine, सबसे पहले बोल रहा है बताइए कि how F R A shall be useful. F R A के विषय में बताइए कि एफ आर ए कैसे यूजफुल हो सकता है अगर रेट 4.5% हो या 6.5% हो।
इट मीन्स हमने एक बैटिंग किया है कि 5.94% से ऊपर होगा तो एफआरए बैंक हमको देगा पैसा। 4.5 हुआ तो ये गारंटी नहीं है, हमें देना पड़ेगा किसको, एफआरए बैंक। नेट सेटलमेंट अमाउंट तो कैसे निकलता है, दिस माइनस दिस और इसका प्रेजेंट वैल्यू निकालते हैं, ठीक है। यहाँ तक अभी सुनना मेरी बात, मैं क्या कहना चाहता हूँ। और 6.5 हुआ तो एफआरए बैंक हमको देगा, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं, प्रीमियम का चक्कर ही नहीं है। तो पहले, पहला है एफआरए के हिसाब से बताइए क्या होगा। तो वैसे तो यार net settlement amount Parker and company वाला क्वेश्चन किया था, उसमें प्रेजेंट वैल्यू, इसमें नेट सेटलमेंट अमाउंट नहीं मांगा है, उसने ये मांगा है कि एफआरए कैसे यूजफुल होगा बताइए। तो सुनो, सबसे पहले एफआरए भैया ऐसे यूजफुल होगा, हम समझाने की कोशिश कर रहे हैं। हमें बैंक से उधार लेना पड़ेगा, 3 महीने बाद 4.5% पे उधार लेना पड़ेगा, हम बैंक वाले को 4.5% दे देंगे और जो भी डिफरेंस है 5 पॉइंट हमें एफआरए बैंक को भी देना पड़ेगा। तो देखो कि इंटरेस्ट कितना जा रहा है, अब फिर परसेंटेज निकाल लो। अगर 6.5% हुआ तो हमें बैंक वाले को 6.5 देना पड़ेगा, पर एफआरए बैंक से हमें डिफरेंस मिल जाएगा। चलो देखते हैं कैसे सॉल्व किया। मैं अभी फ्यूचर आई इंटरेस्ट रेट फ्यूचर की बात नहीं कर रहा हूं, अभी मैं इसकी बात देख लेते हैं। 5.94% कौन सा पोजीशन है हमारा, लॉन्ग पोजीशन है। अगर रेट 4.5% हो जाए, अगर रेट तो भाई बैंक वाले को तो यही देना पड़ेगा यार, 6.5 जो भी रेट होगा हमें बैंक वाले को तो उतना ही देना पड़ेगा। कितना है, 6 महीने का। तो ये मेरा कैश आउटफ्लो होगा 11,25,000 और 16,25,000। पहली कंडीशन में अगर रेट हो गया 4.5% तो हम देंगे किसको, एफआरए बैंक वालों को तो देंगे, एफआरए बैंक को भी देना पड़ेगा। तो कितना डिफरेंस इंटरेस्ट ये देना पड़ेगा। यहां बच्चों का डाउट आया था, सर प्रेजेंट वैल्यू क्यों नहीं ले रहे हो? अभी जब आपने एफआरए स्टार्ट किया था तो हेजिंग में आप प्रेजेंट वैल्यू इसमें क्यों नहीं ले रहे हो? एक्चुअली इसमें वैसे तो प्रेजेंट वैल्यू पे ही सेटलमेंट होता है, पर जो मिलता है ना उसको तो मैं वापस इन्वेस्ट कर देता हूं ना, मैं ये समझाने की कोशिश कर रहा हूं। फिर भी नहीं समझना चाहते तो भाई इस क्वेश्चन में आपको ऐसे इसका प्रेजेंट वैल्यू नहीं निकालना है, आपको पूरा निकालना। एक्चुअल में हमें मिलता, एक्चुअल में मिलता है प्रेजेंट वैल्यू, पर उसको वापस इन्वेस्ट करोगे ना तो इतना ही आ जाएगा 3,60,000। ठीक है सर, ये तो रटवा भाई, इस क्वेश्चन में आपको ऐसे ही करना, आपको प्रेजेंट वैल्यू नहीं निकालना। प्रेजेंट वैल्यू कब निकल-, निकालना, जब बोलेगा कि नेट सेटलमेंट या फाइनल, रट लो रट लो रट लो। अगर क्वेश्चन में बोला फाइनल सेटलमेंट अमाउंट निकालिए तो आपको प्रेजेंट वैल्यू निकालना है, नहीं तो नहीं निकालना है पर एक्चुअल में क्या होता है, एक्चुअल में प्रेजेंट वैल्यू ही मिलता है।
सर अगर रेट साढ़े छह परसेंट हुआ तो हमें उधर से मिल जाएगा डिफरेंस, छह महीने का इंटरेस्ट उधर से मिल जाएगा। तो नेट इंटरेस्ट ये भी जा रहा है और ये भी जा रहा है, टोटल जा रहा है चौदह लाख पचासी हजार। ये जा रहा है पर ये हमें एफआरए बैंक से मिल जाएगा, तो टोटल हो गया fourteen lakh eighty five thousand. कितने पे है? पचास मिलियन पे है, तो परसेंटेज पर एनम निकाल दो तो पर एनम आ रहा five point nine four percent. उतना ही होना था यार, इतने ना इससे ऊपर होगा ना तो इससे नीचे होगा, इतना ही देना पड़ेगा। एक्चुअल में तो यही होता है। वैसे तो मैं ये एक लाइन में भी खत्म कर सकता हूं, पर प्रेजेंटेशन ऐसे करना था, ठीक है। तो यही बोल रहा है कि चाहे रेट कुछ भी क्या ना हो जाए, आपको इंटरेस्ट 5.94% ही पड़ेगा। इस तरह से हम एफआरए से हेजिंग कर सकते हैं। कोई दिक्कत? कोई दिक्कत नहीं। अब मुद्दे की बात है इंटरेस्ट रेट फ्यूचर, इसी के लिए तो काम हो रहा है। अच्छा, कितना मिलियन था वैसे सर? 50 मिलियन। 50 मिलियन लिख लूं क्या? अब मैं बात कर रहा हूं इंटरेस्ट रेट फ्यूचर की, बस यहां ठीक से समझना पड़ेगा। सर 50 मिलियन, एक दो तीन जीरो, एक दो तीन जीरो, इतने का है। कितने पीरियड के लिए लोन ले रहे हैं हम? 6 महीने के लिए ले रहे हैं बैंक से। कितने पीरियड के लिए? 6 महीने के लिए, ठीक है। अब आगे लिखा है 3 month euro 50,000 future contract maturity in a period of 3 month is quoted. हमें किस बात का डर है? बोरो कर रहे कहीं रेट बढ़ ना जाए, और रेट क्या दे रखा है? 5.85% पे हम बैटिंग कर सकते हैं कि रेट बढ़ ना जाए, रेट बढ़ ना जाए। पर बॉन्ड का प्राइस भी दिया, वैसे इसी से काम हो जाता। हम बैटिंग कर रहे बढ़ेगा, यहां क्या हो गया, यहां गिर गया तो हमें क्या हो गया लॉस, यहां वाकई बढ़ गया तो हमें क्या हो गया प्रॉफिट। लेकिन सुनो, इंस्टीट्यूट ने जैसे सॉल्व करवाया वैसे कर लेते हैं यार। उन्होंने टी बिल का वैल्यू दिया है, टी बिल 94.15, इसका मतलब ये गिर ना जाए, ये गिरेगा मतलब रेट बढ़ेगा। तो हमें अगर मैं कहूं रेट ऑफ इंटरेस्ट में कौन सा पोजीशन लेना चाहिए, इसमें तो लॉन्ग लेना चाहिए, लेकिन कोई टी बिल के विषय में बोलेंगे तो इसमें हमको कौन सा पोजीशन लेना चाहिए, शॉर्ट पोजीशन। और हमने शॉर्ट पोजीशन ले लिया, हमने डाउन साइड बैटिंग किया कि टी बिल गिरेगा, और टी बिल गिरेगा तो हमें डिफरेंस मिल जाएगा, ठीक है। पर समस्या क्या है? समस्या है कि हमने बैटिंग किया कि इससे ज्यादा बढ़ेगा, तो देख लेते हैं 50 मिलियन का रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना है, 5.85% इंटू सिक्स बाय ट्वेल्व, यही मतलब होता है। तो 50 मिलियन लिखना नहीं है, बस सुनना है, इंटू 5.85% इंटू सिक्स बाय ट्वेल्व, तो टोटल हमारा इंटरेस्ट 14625।
डबल जीरो, इतना इंटरेस्ट, एक्चुअल में इतना इंटरेस्ट पड़ना चाहिए। पर स्टॉक एक्सचेंज का कहना भैया छह महीने वाला हम कॉन्ट्रैक्ट नहीं कर सकते, हमारे लिए मैक्सिमम जो पीरियड है वो कितना है, थ्री मंथ। मैंने कहा भाई आप मुझे इंटरेस्ट कितना, बोले हम तीन ही महीने का इंटरेस्ट देंगे भाई, तीन महीने हमारा मैच्योर हम जो यूज कर रहे हैं वो थ्री मंथ फ्यूचर यूज कर रहे हैं, तो आप हमसे छह महीने का इंटरेस्ट मांग नहीं सकते, हम आपको जो डिफरेंस है वो देने को तैयार है, लेकिन पचास लाख का, पचास मिलियन का हम यहाँ छह महीने का नहीं दे सकते, हम सिर्फ और सिर्फ तीन महीने का दे सकते हैं, तीन महीने पे बैटिंग कर लो आप। मैंने कहा यार इंटरेस्ट तो मुझे छह महीने के लिए, तो बोले आप, हम नहीं जानते हम कैसे करेंगे। मैंने कहा यार अब क्या किया जाए, बोले आप अमाउंट में चेंज कर लो, अमाउंट में चेंज करने की जरूरत नहीं है। क्या करूं कि पचास मिलियन का छह महीने का इंटरेस्ट बराबर आ जाए तीन महीने का इंटरेस्ट। सर फिगर को डबल कर लो। देखो यहाँ टोटल कितना है, आप बैटिंग ना मालूम है कितने अमाउंट पे करो, पचास मिलियन, कितने महीने के लिए इंटरेस्ट यहाँ सर, यहाँ हो रहा है हमें छह महीने का, तो इसको डबल कर लो ना। ये जो बैटिंग कर रहे हो आप तीन महीने का कर रहे हो, जबकि आपको चाहिए छह महीने का, तो इसको डबल कर लो सीधा सीधा। जो बैटिंग करो वो सौ मिलियन पे कर लो ना, सौ मिलियन पे तीन महीने का इंटरेस्ट बराबर होता है पचास मिलियन पे छह महीने का इंटरेस्ट, बात खत्म। बस यही, यही थोड़ा सा मुश्किल था, यहाँ पे बच्चों का डाउट था। तो देखे, यस सर, सबसे पहले since firm afraid of interest rate rising and it should sell, sell मतलब शॉर्ट पोजीशन। टी बिल कितने पे 94, एक्सपोजर मैंने इसको क्या कर दिया यहाँ six three by six, six by three क्यों किया ये आपको पता है। टोटल मुझे कितने पे बैटिंग करनी है, मुझे 100 मिलियन पे बैटिंग करनी है। एक कॉन्ट्रैक्ट पचास हजार यूरो का है, तो टोटल मिलाकर दो हजार कॉन्ट्रैक्ट मैंने क्या किया, शॉर्ट, शॉर्ट क्यों किया समझा चुका हूं। अगर रेट हो जाए 4.5% या 6.5%, मतलब टी बिल का रेट ये हो गया। आपने क्या कहा था, बढ़ेगा कि क्या सर, शॉर्ट पोजीशन था हमारा 94.15, 94.15 और रेट हो गया 95। आपका कौन सा पोजीशन था शॉर्ट, और ये तो बढ़ गया। धीरे धीरे करते बैंक वाले को तो 4.5% देना ही पड़ेगा, जो भी है वो तो देना। अब देखो यहाँ आपका शॉर्ट पोजीशन था, डाउन साइड बैटिंग बढ़ गया तो आपको लॉस हो गया 1.3% का। और अगर सर 1.3% कैसे आया सर, 1.35 दिस माइनस दिस, और यहाँ भी आपका डाउन पर ये क्या हो गया, ये वाकई कम हो गया तो आपको प्रॉफिट हो गया 0.65% का, तो मुझे मिल जाएगा स्टॉक एक्सचेंज से कितना, सीधा 10 मिलियन कर सकते हो, सीधा सीधा 100 मिलियन, 10 मिलियन नहीं 100 मिलियन लिख सकते हो सीधा। सर 100 million into one point into three by twelve, याद रखना मैंने थ्री बाई ट्वेल्व क्यों किया है, वो तीन महीने का बैटिंग है, मुझे तीन महीने का ही मिलेगा। तीन महीने का क्यों, क्योंकि यहाँ 100 लिख रहा हूं, समझ गए हो यार मैं इतना क्यों डर। और ये क्या हो रहा है, मेरा प्रॉफिट हो रहा है सर, प्रॉफिट हो रहा तो माइनस भी ये आउटफ्लो है ना, आउटफ्लो आउट में से ये मिल जाएगा। तो ये आ गया नेट इंटरेस्ट, और फिर परसेंटेज में निकाल लिए तो 5.85% और यहाँ भी 5, इतना ही तो पड़ेगा 5.85। क्वेश्चन वाकई अच्छा है, मेहनत करनी पड़ेगी इस क्वेश्चन के लिए। इसको समझाने में मुझे कम से कम 2 घंटे, एग्जाम्पल एग्जाम्पल एग्जाम्पल, बड़े सारे एग्जाम्पल करवाता हूँ और आप एक्सपर्ट हो जाते हो, उसके बाद ये क्वेश्चन उठाता हूँ, तो करने का अलग मजा आता है। यहाँ ऐसा नहीं, यहाँ टाइम ही नहीं है हमारे पास, ठीक है। अब ये दूसरा 3 पार्ट हो चुके हैं। पहले पार्ट में हमने एफ आर ए किया, दूसरे पार्ट में हमने इंटरेस्ट रेट गारंटी किया, तीसरे पार्ट में हमने इंटरेस्ट रेट फ्यूचर कर लिया। अब क्या क्या बचा है, एक तो फाइनेंशियल स्वैप बचा है और कैप कॉलर फ्लोर बचा है, खत्म। तो फाइनेंशियल स्वैप हम स्टार्ट करते हैं। चलो बच्चों, तो बात किसकी करेंगे, अब बात कर रहे हैं हम लोग फाइनेंशियल स्वैप, हमारा पार्ट नंबर 4। इससे भी क्वेश्चन आजकल आ रहा है, ठीक है, और सबके सब इंपॉर्टेंट है। सिर्फ क्वेश्चन नहीं आता एक स्वैप कोटेशन से। और सर करवाओगे क्या, ये नहीं करवाऊंगा क्योंकि, अ, हमारे स्टडी मैटर वगैरह में क्वेश्चन नहीं है, पर फिर भी रिवीजन में यार वो भी वो जो जनरली कभी आए नहीं वो चीज़ करवाने का सेंस नहीं है। और स्वैप प्राइसिंग तो मैंने पहले ही बोल दिया कि मैं नहीं करवाने वाला हूँ, ठीक है। तो टोटल फाइनेंशियल स्वैप में हमें 3 चीजें करनी है, प्लेन वनीला स्वैप हो गया, ओवरनाइट इंडेक्स स्वैप हो गया, और क्या हो गया एक टू पार्टी स्वैप। बस सब आसान है sir. Plain vanilla swap, overnight index swap and two party swap. बस स्वैप क्या है ये समझना पड़ेगा। तो पहले जो बात करें किसकी करें सर, प्लेन वनीला स्वैप। और स्वैप का मैंने आपको मीनिंग क्या समझाया था, एक्सचेंज, अदला बदली। सर समझाने की कोशिश करोगे, सुनो। एक पर्सन है जिसका नाम क्या है, हाँ यहां से समझते हैं। एक पर्सन है जिसका नाम है राम, ठीक है सर, राम। अब यार राम को ऐसा लग रहा है कि एक फ्लोटिंग रेट होता है जो चेंज होता रहता है जिसका नाम है लाइबोर, और राम को लग रहा है कि लाइबोर जो है ना वो बढ़ने वाला है। लाइबोर तीन तीन महीने में चेंज हो सकता है, 3 मंथ लाइबोर हो सकता है जिसमें तीन तीन महीने में रेट चेंज होता है, 6 मंथ लाइबोर हो सकता है, छह छह महीने में रेट चेंज हो सकता है। कुछ लोग इसको लिबोर भी बोल सकते हैं, लिबोर भी बोल दीजिए, अंग्रेजी में कुछ नहीं रखा है, कॉन्सेप्ट पे आई, ठीक।
तो सर करना क्या है ये बताइए। करना ऐसे होता है कि सर राम को लग रहा है कि लाइबोर बढ़ने वाला है, तो राम इस चीज से फायदा कैसे उठा सकता है? सिंपल है यार, एक होता फिक्स रेट, ठीक है sir, fix rate, fix rate मान लो दस परसेंट चल रहा है, तो राम को लग रहा है यार लाइबोर जो है वो बढ़ेगा फ्यूचर में, बढ़ते जाएगा बढ़ते जाएगा, तो एक काम करते हैं हम पैसा उठाते हैं, बॉन्ड्स इश्यू कर देते हैं और पैसे उठाते हैं मार्केट से फिक्स रेट पे। कितने परसेंट पे? दस परसेंट। और जो पैसा आएगा उसको हम इन्वेस्ट कर देते हैं फ्लोटिंग पे, लाइबोर पे। मैं फिर से क्या कर रहा हूं, मैं पब्लिक से पैसे लूंगा, अगर मैं पब्लिक से पैसे लूंगा तो मुझे दस परसेंट ही देना पड़ेगा, और उसको मैं इन्वेस्ट कर दूंगा तो उधर से मुझे इंटरेस्ट मिलेगा और क्या मिलेगा, लाइबोर। तो इसका मतलब सर ज्यादा मिलेगा और दस परसेंट देके मैं बचा लूंगा। This is important. तो करो ना ऐसा, दिक्कत क्या है? दिक्कत ये है कि बॉन्ड्स इश्यू बोलना आसान है, उस पर ट्रांजेक्शन का बहुत सारा खर्च है, पैसा आएगा अल्टीमेटली सर आप पैसे उधार भी ले रहे हो और पैसे इन्वेस्ट भी कर रहे हो। हाँ पैसे उधार भी ले रहा हूं, पैसे इन्वेस्ट भी कर रहा हूं। क्यों? क्योंकि फायदा कमाना, बैंक भी तो यही करती है, वही राम करने का सोच रहा है। पर इन सब चीजों में ट्रांजेक्शन का बहुत ज्यादा खर्च है, तो क्यों ना यार किसी से हम झूठ मूठ पे ही काम कर ले। उसका नाम मैंने लिखा स्वैप बैंक, और स्वैप बैंक से एक नोशनल स्वैप बैंक या कोई ऐसी बैंक हो सकती है, इसको क्या लग रहा है? इसको लग रहा है लाइबोर बढ़ने वाला है, इसको ऐसा लगता होगा लाइबोर कम होने वाला हो सकते हैं। तो स्वैप बैंक में राम कहता है कि भाई आप एक कम का, काम करना, मुझे लाइबोर पर इंटरेस्ट दे देना और मैं आपको क्या दे दूंगा, फिक्स दे दूंगा, बात खत्म। और फिक्स का रेट दस परसेंट माना, That's it. कोई किसी से पैसा उधार उधार लेना, शर्त लगा लिया और शर्त लगा लिया, इसको लाइबोर मिलने वाला, ये कह रहा है कि लाइबोर बढ़ेगा, मान लो लाइबोर का रेट बारह परसेंट हो गया, तो इधर से कितना मिलेगा, बारह, इधर कितना देना पड़ेगा, दस। तो अल्टीमेटली इसको दो परसेंट का फायदा हुआ, और वही तो ये कह रहा है कि यार लाइबोर बढ़ेगा, दस से ऊपर बढ़ेगा, मुझे दो परसेंट का फायदा। अगर ये आठ परसेंट हो जाता तो कौन किसको देता, इधर से कितना आएगा आठ, इधर कितना देना पड़ेगा दस। तो देखा जाए तो यार इसको तो लॉस हो गया, एक्स्ट्रा देना पड़ रहा दो परसेंट, तो ये इसको दे देगा दो percent. This is swap, plain vanilla swap यही है और कुछ नहीं। हम इसको लैग बोलते हैं, इसको क्या, इसको फिक्स लैग बोलते हैं सर, फिक्स लैग।
और इसको फ्लोटिंग लैक। बस देखना पड़ेगा कि हम लाइबोर दे रहे हैं कि लाइबोर रिसीव कर रहे हैं, लाइबोर रिसीव कर रहे हैं। क्वेश्चन में क्या आएगा? क्वेश्चन में कुछ नहीं आएगा। क्वेश्चन में आएगा कि बताओ कौन किसको पेमेंट करेगा। वैसे इसको बोल देता है एक बार काम कर लिया पांच साल के लिए, हर तीन तीन महीने महीने में लाइबोर चेंज होते रहेगा, या तो हम बैंक को देंगे या तो बैंक हमको, में मल्टीपल टाइम्स बैटिंग ऐसे बोल सकते हैं, मल्टीपल टाइम। ठीक है सर, ये पढ़ लेंगे कि ये पढ़ लेना आप, मैं ये सब पढ़ लेना कि एग्जाम्पल से समझाने की कोशिश भी किया है। जरा एग्जाम्पल देखते हैं कि क्या लिखा है। Suppose Mister Ram expect LIBOR will rise in future, hence he enter into a plane. ये राम है और किसके साथ? Swap bank. Sir F R A bank, swap bank, अजीब अजीब से नाम नहीं रखते हो, ये नाम में क्या रखा है, कॉन्सेप्ट पे समझो। इसमें क्या होने वाला, प्लेन वाले swap, swap bank will pay swap where Ram will pay fix rate. Ram क्या करेगा, फिक्स देगा, और राम को रिसीव क्या होगा, राम को लाइबोर रिसीव होगा। और नोशनल प्रिंसिपल, और तीन तीन महीने में लाइबोर चेंज होगा। नोशनल प्रिंसिपल क्यों लिखा है, ना तो लोन ले रहे हैं ना तो लोन दे रहे हैं। पचास लाख पे बैटिंग हुई, कोई फिगर तो चाहिए। ठीक है सर, किस दिन कॉन्ट्रैक्ट हुआ, मान लो एक तारीख को कॉन्ट्रैक्ट हुआ और एक तारीख को लाइबोर कितना हो गया, फिक्स रेट कितना है दस परसेंट, और लाइबोर कितना हो गया नौ परसेंट। एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाएगा कौन किसको देगा। सर दिख तो रहा है ना यार, नौ मिलेगा दस देना पड़ेगा। इस कंडीशन में नेट निकाल सकते हो कि नेट, सर नेट ना दस देना मतलब हम नेट एक परसेंट दे देंगे ना, खत्म बात बस। इस कंडीशन में राम स्वैप बैंक को देगा, Ram will pay to swap bank. Payment कब होगा, थर्टी फर्स्ट मार्च को। पर रेट कब का देखना है आपको, एक अप्रैल को। दिस इज मोस्ट इंपॉर्टेंट। और यही आईसीएआई ने कैप का क्वेश्चन था, यहां चेंज कर दिया अपना ओपिनियन। मैं कैप करवाऊंगा ना तो बात करूं, रेट हमको एक तारीख का ही देखना है, पर सेटलमेंट कब होगा, लास्ट में होता है। इंपॉर्टेंट है रेट कब का देखना। ठीक है सर, तो पचास लाख का एक परसेंट तीन महीने का बारह हजार पांच सौ। अगर रेट हो गया बारह परसेंट, अगर ये लाइबोर का रेट हो गया बारह परसेंट, तो बताओ कौन किसको देगा। सर बारह मिलेगा, दस देना पड़ेगा तो दो मिल जाएगा। स्वैप बैंक राम को दे देगी दो परसेंट, बस खत्म खत्म स्वैप। इसी को बोलते हैं प्लेन वनीला स्वैप। सर देखिए कि एक बार, हाँ एक क्वेश्चन उठाया है, क्वेश्चन नंबर नाइन। ये क्वेश्चन काफी देखा देखा लग रहा होगा आपको, एक बार पढ़ेगी क्वेश्चन में क्या लिखा। ये सर लिखा, suppose a dealer quote all in cost for a generic swap at eight percent. Eight percent क्या हो गया सर, ये फिक्स हो गया।
Again six month LIBOR, six month LIBOR in the notional principal कितना? पाँच लाख। सबसे पहले सेमी एनुअल फिक्स पेमेंट बताइए, बताओ। अभी बोले स्वैप वैप का तो छोड़ो, इंस्टीट्यूट क्या चेक कर रहा है भैया, आपको इंटरेस्ट कैलकुलेट करना भी आता है कि नहीं है? मजाक वाली बात कर रहे हैं, इंटरेस्ट हम कैलकुलेट नहीं कर पाएँगे। फिक्स रेट है आठ परसेंट, तो इंटरेस्ट हो गया पाँच लाख का आठ परसेंट छह महीने का, सीधा सीधा कितना आ जाएगा? बीस हजार फिक्स पेमेंट। इंटरेस्ट कैलकुलेट करना नहीं आएगा, कैसी बात कर रहे। अब find the first floating rate payment, floating rate payment बताना है। One, if the six month period from the effective date of swap to the settlement date 181 days and LIBOR कितना है six percent, effective date of swap. भाई अगर आप लाइबोर का रेट मुझे बता देते हैं तो मैं सीधा सीधा कर सकता था पाँच लाख इंटू छह percent into six by twelve. पर इंस्टीट्यूट ने मजाक समझ रखा, उन्होंने कहा नहीं नहीं इस बार हम डेज में बताओ, 181 डेज है, 180 दिन में क्या तकलीफ थी, पहले 181 लिख दिया। और एक साल में अब दिन कितना लेना है सर, उसके लिए नीचे लिख दिया कि आप 360 ले लेना, ठीक है, तो वो कर दिया हमने। वन आंसर आ गया पंद्रह हजार तिरासी। तो मेरे पहला पॉइंट और दूसरे पॉइंट में तो बच्चा भी कर लेगा, इंटरेस्ट का कैलकुलेशन मांगा, इंटरेस्ट का कैलकुलेशन तो वैसे भी हो जाएगा। मुद्दे की बात है तीसरा, तीसरे पॉइंट पे आ जाते, समझने की कोशिश करते। If settlement is net basis how much fix rate payer. अब उसने कौन किसको क्या देगा, तो उसने ऐसे बना रखा, उसने कहा मान लो एक है फिक्स रेट पेयर जो फिक्स रेट पे कर रहा है, तो दूसरा क्या होगा सर, फ्लोटिंग रेट पेयर। तो ये क्या देगा, ये देगा फिक्स्ड, और ये क्या देगा सर, ये देगा लाइबोर। दोनों से हमें इंटरेस्ट का अमाउंट पता करना पड़ेगा और आंसर निकाल लेंगे। तो दोनों का इंटरेस्ट एक फिक्स देगा, एक फ्लोटिंग देगा, मतलब एक बीस हजार देगा और मिलेगा पंद्रह हजार तिरासी, तो फिक्स रेट पे इसको डिफरेंस दे देगा, amount paid by fix rate payer, difference आ गया चार हजार नौ सौ। क्या ऐसे क्वेश्चन आने चाहिए? ये क्वेश्चन आता है, हल्के में मत लेना, ये क्वेश्चन आता है, तो प्लीज इस क्वेश्चन को कर लीजिएगा, अच्छा क्वेश्चन।
अब बात किसकी करते? अब बात करते हैं overnight index swap. Overnight index swap ये भी कुछ नहीं है, बस यहाँ भी ए लिमिटेड होता है, यहाँ भी स्वैप बैंक होता है, ये फिक्स दे भी सकता है, लेकिन बदले में लाइबोर नहीं होता, बदले में होता है MIBOR, Mumbai inter bank offer rate. मुझे फुल फॉर्म से मतलब नहीं है ना, तो आपको मतलब होना चाहिए अभी इस टाइम पे, एग्जामिनेशन के टाइम पे। सर ये इसमें होता क्या है, इसमें जो होता ना रेट वो डेली बेसिस पे होता है। इसमें जैसे बैटिंग जैसे हम ये कर रहे थे ना तीन थ्री मंथ लाइबोर, तो तीन तीन माह में या तीन तीन महीने में नहीं, डेली बेसिस पे रेट चेंज होते रहते। तो सर इसका मतलब ये हुआ कि डेली बेसिस पे या तो हम देंगे या हम लेंगे नेट, हम डेली बेसिस पे डेली काम, यही काम बचा कि नहीं नहीं डेली नहीं, एक साथ होता है। मान लो डेली बेसिस पे भले ही कैलकुलेट होगा, मान लो सात दिन का है तो सात दिन में नेट सेटलमेंट हो जाए। मैं किसी पार्टी से, इसको बोला जाता है ओवरनाइट इंडेक्स स्वैप, किसी पार्टी से माइबोर पे बैटिंग कर रखा है कि यार मुझे माइबोर दे देना, मुझसे फिक्स ले लेना, तो होगा तो डेली बेसिस पे कैलकुलेट, मुझे डेली मिलेगा नहीं, वो उन्हीं के पास जमा रहेगा, फिर बैटिंग हो जाएगी। मैंने टोटल मिलाकर सात दिन के लिए बैटिंग कर रखा है, तो डेली बेसिस पे कैलकुलेट होगा और सात दिन बाद नेट कर लेंगे कि क्या हो रहा है। मैं क्वेश्चन से समझाऊं क्या? यस ठीक है सर, क्वेश्चन से समझाओ। ये क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टीन, ओपन कीजिए क्वेश्चन नंबर थर्टीन, मैं इसको समझाने की कोशिश करूंगा। सुनो, एक का नाम है derivative bank, entered into swap arrangement on principal कितना लेना है आपको दस crore, and agree to receive MIBOR. मतलब हो गया सर एक डेरिवेटिव बैंक हो गया और एक है स्वैप बैंक, और डेरिवेटिव बैंक और swap bank, derivative bank receive करेगी क्या चीज, माइबोर, और देना क्या है फिक्स्ड। इसमें कोई दिक्कत है क्या? कोई दिक्कत नहीं, देना है फिक्स, मिलेगा MIBOR. Agree to receive MIBOR overnight floating rate for a fixed payment on the principal. The swap entered on Monday 19 August 2019 and was to commence on 20 अगस्त 2019. कितने पीरियड के लिए स्वैप हो रहा है? सात दिनों के। माइबोर का रेट ये हो जाएगा, ये हो जाएगा, ये हो जाएगा, उन्होंने टोटल आपको दिया हुआ है, ठीक है। हमारी बात है फिक्स रेट कितना हो जाएगा आठ परसेंट। आप इसका टोटल पेमेंट अमाउंट निकाल लीजिए और इसका टोटल अमाउंट निकाल लीजिए तो बात ही खत्म हो जाएगी। नेचर ऑफ स्वैप क्या होगा? प्लेन वनीला स्वैप, इसमें समझाने वाली बात नहीं है। Overnight index swap. Net settlement में बस मुझे ये वाला फिगर चाहिए और ये वाला फिगर चाहिए और आंसर आ जाएगा।
फिक्स वाला पेमेंट निकालना बहुत ज्यादा मुश्किल नहीं है, एक साल में आपको 360 दिन लेना है, तो फिक्स वाला पेमेंट अगर मुझे निकालना तो मैं ऐसे निकालूँगा, 10 करोड़ मतलब 1000 लाख ले लूँ, मुझे लैक्स पसंद आता है, और फिक्स का रेट कहीं दिया हुआ है क्या? Fix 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 sir 8% है, इंटू 8% कितने दिनों का है, 7, और एक साल में कितना दिन लेना कुछ बताया है कि 365 दिन, 365 आंसर आ जाएगा। तो फिक्स में कोई दिक्कत नहीं है। बताओ फिक्स कितना, तो उसने निकाला होगा फिक्स में, फिक्स में ये निकल गया एक हजार आठ परसेंट, तो ये आ गया one five three seven four five, मतलब हम फिक्स देने वाले हैं one five three four two five, four two five हमें फिक्स देना है। सवाल ये है कि माइबोर का रेट कैसे कैलकुलेशन करोगे, ये इंपॉर्टेंट है और यही मैं आपको समझाना, इसको ध्यान से देखना, यही समझाना। सबसे पहला काम होगा कि आपको किस दिन से काम हो रहा है। सर मंडे, बेटे डे इंपॉर्टेंट है, डे इंपॉर्टेंट है। मंडे को हमने स्वैप में एंटर किया, पर स्वैप जो कमेंट्स हो रहा है वो 20 तारीख को हो रहा है, तो 20 तारीख को डे कौन सा था? मंडे 19, तो 20 तारीख को डे था ट्यूसडे। ट्यूसडे से स्टार्ट हुआ और वहाँ रेट था 8.15%। तो अब समझना है ये डे इंपॉर्टेंट है, क्यों डे इंपॉर्टेंट है मैं लास्ट में बताऊँगा, आपको समझ में आ जाएगा कि डे लिखना क्यों इंपॉर्टेंट है। मैं क्या करने की कोशिश कर रहा हूँ, मैं उन 7 दिनों का इंटरेस्ट निकालने की कोशिश कर रहा हूँ। तो ट्यूसडे को रेट होगा 8.15%, तो 10 करोड़ पे 8.15% एक दिन का, एक ही दिन का इंटरेस्ट ये निकलेगा 22,300। फिर 7.98% निकालना पड़ेगा वेंसडे को, वो कैसे निकलेगा? फिर इंटरेस्ट पे इंटरेस्ट क्यूमुलेटिव 10 1000 लाख पे ये जोड़ दोगे और उस पे निकलेगा 7.98% एक दिन का, तो ये आ जाएगा। फिर इस फिगर में ये वाला भी इंटरेस्ट जुड़ेगा अगले दिन, मतलब सर इंटरेस्ट पे इंटरेस्ट कैलकुलेट हो रहा है, यस, बस यही इतने, ये डेली कंपाउंडिंग होती है। अच्छा ये आ गया इसका 7.9%। बस इंपॉर्टेंट क्या होगा, इंपॉर्टेंट ये, इंपॉर्टेंट दो चीजें हैं। एक तो ये जो मैं समझाने जा रहा हूं, जैसे ही आएगा सैटरडे, सैटरडे आ गया, क्योंकि संडे को तो छुट्टी होती है, तो अब सैटरडे को जो इंटरेस्ट का कैलकुलेशन होगा ना, सैटरडे को एक दिन पहले वो 2 दिनों का होगा, ये इंपॉर्टेंट है। मतलब इसमें ये इंटरेस्ट जोड़ेंगे तो यहाँ जो कैलकुलेशन होगा ये इंपॉर्टेंट है, 2 दिनों का होगा, सैटरडे का तो होगा और संडे का भी होगा। ये इंपॉर्टेंट है, नोट करने वाली बात है कि भाई सैटरडे को आपको सोच समझ के काम हो। एक तो ये इश्यू है।
ठीक है। और दूसरा क्या इश्यू है, माइबोर मिलने वाला है ना। दूसरा ये इश्यू है सर कि सर कैलकुलेशन में बहुत टाइम लगेगा। वो तो मैं कैलकुलेशन का तो आप बता दीजिए मुझे, कैलकुलेशन में तो हम एक्सपर्ट हैं। कैलकुलेटर ट्रिक हमको जितना आता है बहुत ज्यादा आता है, वो मैं आपको रेगुलर क्लास में समझा चुका हूँ। पर कैलकुलेशन ट्रिक काम कब आएगी, जब आपके मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन हो, जो कि होने वाले हैं, मेरे दिल की मुराद पूरी हो गई। तो अब सुनो सर, कैलकुलेशन से कैसे करोगे? कैलकुलेशन में से सुनो मैं क्या करूँगा, सबसे पहले कहीं अच्छे से लिख दूं क्या? यस, इसमें टाइम बहुत लगता है, कैलकुलेशन मिस्टेक भी बहुत होती है, तो मैं कैसे करूंगा? सबसे पहले सर कैलकुलेटर में हम लिखेंगे एक हजार लाख और उसको कर देंगे एम प्लस करके देखें, दस करोड़ एक हजार लाख और एम प्लस में डाल दिया, डाल दिया। फिर इनटू करूंगा मैं, कितना परसेंट है, eight point one five percent, एक ही दिन का है तो डिवाइडेड बाय तीन सौ पैंसठ कर सकता हूं, डिवाइडेड बाय तीन सौ पैंसठ into eight point one five percent divided by तीन सौ पैंसठ और फिर किया एम प्लस। जैसे ही एम प्लस किया तो ये वाला फिगर आ गया होगा। फिर करो एमआरसी, जैसे ही एमआरसी किया तो ऑटोमेटिक ये वाला फिगर आ गया। लिख दूं एमआरसी, जो आया इनटू कितना percent, seven point nine eight percent divided by तीन सौ पैंसठ into seven point nine eight percent divided by तीन सौ पैंसठ, फिर एम प्लस किया तो क्या ये वाला फिगर आ गया इक्कीस हजार आठ सौ अड़सठ, यस। फिर एमआरसी किया तो वापस ये वाला आ गया, फिर इनटू, अब तो समझ गया सीए फाइनल में है, मैं हर चीज ऐसे नहीं समझाऊंगा, करते जाना आते जाएगा, करते जाना आते जाएगा, टाइम कम लगेगा, नहीं तो बार बार दस करोड़ लिखने में हालत खराब हो जाती। तो फाइनली इंटरेस्ट क्या आया सर? फाइनली इंटरेस्ट आया ये one five four two zero six, one five four two zero six ये आ गया। अब कौन किसको देगा ये तो यार अभी समझाया आपको सर, जाएगा और मिलेगा, मतलब जितना जा रहा है उससे ज्यादा मिलने वाला है, तो नेट में स्वैप बैंक हमको दे देगी सेवन एट्टी वन, जितना जा रहा है उससे ज्यादा आने वाला, तो यार हमको मिलना चाहिए, फिर तो हमें नेट में मिल जाएगा seven eighty one, that's it, हो जाएगा।
ठीक है, चले जी आगे। यस सर, बहुत टाइम हो गया, आपने बोला था कि दो घंटे में मेरा Interest Rate Risk Management खत्म हो जाएगा। कोशिश तो कर रहा हूँ यार, जितना आपका टाइम बचाने की कोशिश मैं करूँगा ना। आपके साथ समस्या क्या मालूम, आधे घंटे का ना आप मूवी देख लोगे, आईपीएल देख लोगे, लेकिन आधा घंटा ज्यादा रिवीजन हो गया ना आपको कि सर मतलब ही क्या बना, ऐसा कोई रिवीजन हुआ है क्या भाई? अगर आठ घंटे की क्लास में दो घंटे में करवा रहा हूँ, उससे ज्यादा और क्या करवा रहा हूँ सर? ये माइनस आ रहा है कि माइनस नहीं भाई, बराबर है, ये बराबर बराबर सेवेंटी एट्टी वन, ये लो इक्वल टू। ऐसे ये क्वेश्चन भी उठाया सर, ये तो सेम ही क्वेश्चन, सेम ही क्वेश्चन है, बस लैंग्वेज की वजह से प्रॉब्लम है और वो मैं आपको समझा रहा हूँ। फिर से डेरिवेटिव बैंक, फिर से दस करोड़, ठीक है। Derivative bank enter plain vanilla swap और ओवरनाइट इंडेक्स स्वैप, ठीक है, मेबर माइबोर रिसीव हो रहा है, तो डेरिवेटिव बैंक को माइबोर रिसीव हो रहा है, डेरिवेटिव बैंक को माइबोर रिसीव हो रहा है, मतलब फिक्स का पेमेंट करना है, कोई दिक्कत नहीं यहाँ तक, कोई दिक्कत नहीं। और बता भी दिया सब कुछ वही है। ये वाली लाइन क्या है, if derivative bank receive three one seven net on settlement, तो वो ये कह रहा है सर कि नेट सेटलमेंट में कहां गया हमारा क्वेश्चन, नेट सेटलमेंट में हमें मिलेगा कितना, थ्री वन सेवन, ठीक है। और माय फिक्स रेट पूछ रहा है इस क्वेश्चन में, इस क्वेश्चन में ये नहीं बताया, बोले ये आप निकालिए, तो ठीक है माइबोर तो निकाल सकते हो, माइबोर के हिसाब से इंटरेस्ट का अमाउंट आ रहा है ये और हमें मिलने वाला है। अब थोड़ा दिमाग चलाओ सर, हमें मिलने वाला है ये माइबोर और हमें नेट में थ्री वन सेवन भी मिलने वाला है, तो बताओ फिक्स क्या आएगा, कम की ज्यादा? This is most important. Sir हमें ये मिलने वाला है और हमें देना कम होगा तभी तो ये आ रहा है। सोचो ना यार, हमें मिलना है ज्यादा और देना है कम, तभी तो नेट में हमें मिल रहा है ना सर। यस, तो इसलिए यहाँ से क्या हो जाएगा, इसमें से ये माइनस हो जाएगा और इस पे रेट ऑफ इंटरेस्ट निकालोगे तो आंसर कितना आ जाएगा, आठ परसेंट। दोनों ही क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। पहले क्वेश्चन में बेस बना है, दूसरे क्वेश्चन में एक कॉन्सेप्ट निकल गया। तो हमारा खत्म हुआ ओवरनाइट इंडेक्स स्वैप। अब बात किसकी करेंगे, अब बात करेंगे हम टू पार्टी स्वैप। ये वाला क्वेश्चन टू पार्टी स्वैप, इस पे पता नहीं आप बच्चों को याद है कि नहीं, बट मैं एग्जाम्पल करवाता था। पानी पी लूं?
और एग्जाम्पल क्या करवाता था हम पता है आपको? ऑरेंज, मैंग, ऑरेंज नहीं एप्पल, मैंगो, एक जगह दिल्ली, रायपुर, पता नहीं याद है कि नहीं यार। तो मैं बोलता था कहीं मैंगो महँगा है, कहीं एप्पल, इस तरह से ऑरेंज महँगा है, कहीं एप्पल है तो एक जगह से ऑरेंज, इस सर कुछ याद नहीं आ रहा, यहीं से समझाओ ना सर, चलो यहीं से समझ, सुनना पड़ेगा बेटे, काम की चीज है। सुनो, देखा IB and Indian firm subsidiary in Japan, जैकी और ये सब दिया हुआ है। हमारे जो काम की चीज है, तो एक बार देखिए क्या लिखा हुआ, हमारे काम की चीज है ये होता है टू पार्टी स्वैप में। सुनो क्या होता है, आईबी और जैकी दो कंपनी है, आईबी और जैकी, और यहाँ कौन सा रेट दे रखा है सर, यहाँ दे रखा है फ्लोटिंग, और ये क्या रेट दे रखा है फिक्स्ड। यहाँ क्या लिखा है, यहाँ लिखा फ्लोटिंग रेट में बेस प्राइम लेंडिंग रेट दे रखा है पीएलआर प्लस। अच्छा सर ठीक है ना, दिया ये तो ठीक है, इस पे क्यों टाइम बार बार बर्बाद करो मैं लिखने के लिए। अब सुनोगे ध्यान से सर, अगर आप ये काट दीजिए, इसकी वजह से प्रॉब्लम हो रही है। अब इसी को पढ़ने की कोशिश, रीड करने की कोशिश कर। सर दो कंपनी है, जैकी और आईबी। सर अगर आप देखो तो इसमें को रेट ऑफ बैंक उधार दे रही है तो इसको रेट ऑफ इंटरेस्ट ज्यादा लग रहा है, हाँ, और इसको रेट ऑफ इंटरेस्ट कम लग रहा है, हाँ, फायदा है। और सर इसको फ्लोटिंग भी कम रेट पे मिल रहा है, इसको फिक्स भी कम रेट पे मिल रहा है, तो सर आईबी लिमिटेड अच्छी कंपनी है, उसका क्रेडिट रेटिंग अच्छा होगा, हाँ जी। इट मीन्स क्या आईबी लिमिटेड को एडवांटेज है, इसको बोला जाता है एब्सोल्यूट एडवांटेज। उसको सर फ्लोटिंग में भी एब्सोल्यूट एडवांटेज है, उसको फिक्स में भी एब्सोल्यूट एडवांटेज है। जिनको मैं रिवीजन करवा रहा हूं उनको याद आते आ, आ रहा होगा, हाँ सर एक एब्सोल्यूट एडवांटेज था और एक कंपैरेटिव एडवांटेज था, हाँ याद ही तो आना चाहिए। तो सर इसको तो दोनों ही में एडवांटेज है, लेकिन इसको फ्लोटिंग में भी फायदा है, फिक्स में भी फायदा है, पर दोनों में से किसमें ज्यादा फायदा, दिस इज कंपैरेटिव एडवांटेज। तो जरा देखिए सर, इसको फ्लोटिंग में भी फायदा है, कितने परसेंट का, दो परसेंट का, इसको फिक्स में भी फायदा है, कितने परसेंट का? पॉइंट टू फाइव परसेंट का। तो उस हिसाब से सर इसको फ्लोटिंग में फायदा ज्यादा है। तो आईबी लिमिटेड को अगर मेरी ओपिनियन है तो उधार किसमें लेना चाहिए? फ्लोटिंग में। फ्लोटिंग में उधार लेना चाहिए किसको? आईबी को। लेकिन क्वेश्चन जो फ्रेम होगा उसमें कभी भी जिसको जिसमें फायदा उस पर उधार नहीं लेगा, ये मैंने आपको समझाया, तभी स्वैप पॉसिबल। यहाँ आईबी को लेना चाहिए उधार फ्लोटिंग से, लेकिन एक्चुअल में जब क्वेश्चन में दिखेगा तो वो बताएगा कि एक्चुअल में वो फ्लोटिंग से उधार ही नहीं लेना चाहता, वो फिक्स रेट से उधार लेना चाहता, वो रिस्क नहीं लेना चाहता। तो देखो कहीं ना कहीं मिलेगा। आईबी को ढूंढो, आईबी को हमारे हिसाब से फ्लोटिंग होना चाहिए, पर यहाँ फिक्स दिखाई देगा। लिखा है IB wishes to borrow at fix rate. ठीक है सर, तो क्या करना होता है, क्या करना होता है उसको हम यहाँ ऐसा स्टार लगा देंगे। आईबी किस हिसाब से बोल रहा है? फिक्स। तो जैकी किस हिसाब से बोल रहा होगा? सर फ्लोटिंग। तो ये फिक्स के हिसाब से, ये फ्लोटिंग के हिसाब से। और हम स्वैप में क्या करेंगे? स्वैप में करेंगे भैया आईबी आप फिक्स के हिसाब से मत लीजिए, आप फ्लोटिंग के हिसाब से लीजिए और उसको स्वैप कर दीजिए। नो डाउट आप कितना परसेंट अभी बिना स्वैप करे कितना पड़ रहा है, बोले दो, आपको दो से भी कम पड़ेगा, यही होता है स्वैप। ठीक है सर। सर और इसके अलावा कमीशन भी होगा, और कमीशन कितना परसेंट है? पच्चीस बेसिस पॉइंट्स का मतलब कमीशन हो गया पॉइंट टू फाइव परसेंट। और गेन कैसे शेयर होगा? इक्वली। सबसे पहले स्वैप कैसे अरेंज होगा बताओ। तो हमें लिखना क्या होगा, सुनो लिखना क्या होता है, लिखेंगे ये कि आईबी लिमिटेड को एडवांटेज है किसमें? फिक्स में भी absolute advantage in fix and floating, but it has comparative advantage in floating, hence IB should borrow at floating rate. ये सब कुछ लिखना पड़ेगा और वो मैंने लिखा हुआ है। तो सबसे पहले वही काम करेंगे, स्वैप डिजाइन कैसे होगा। IB enjoy absolute advantage in fix as well as floating, but it has comparative advantage, it enjoys comparative advantage floating, hence IB should borrow at floating and Jackie should borrow at, गलत है ये, fixed. Jackie should borrow at fixed. ठीक है, इफेक्टिव कॉस्ट निकालना पड़ेगा, बस दो चार लाइन लिखो, उससे ज्यादा बाकी तो मैं बहुत कुछ डिजाइन कर सकता हूं। मैंने कहा स्वैप डिजाइन एक से ज्यादा तरीके से हो सकता है, पर हमारे काम के। अब इसको सुनो कैसे करोगे। सबसे पहले निकालना टोटल कॉस्ट विदाउट स्वैप। अगर हम स्वैप नहीं करते तो टोटल कॉस्ट कितना पड़ता सर? ये दिस प्लस दिस, तो बीपीएलआर 4.5%।
पर हम कह रहे हैं कि आप फिक्स के हिसाब से आईबी फिक्स से आपको नहीं लेना, आपको लेना फ्लोटिंग से, तो जस्ट अपोजिट कर दीजिए इसको, ये और ये कर दीजिए, इट मीन्स जस्ट अपोजिट, समझ रहे हो ना? यस सर। क्या करेंगे, ये इसको इसके हिसाब से हो जाएगा, ये 2.5 के हिसाब से हो जाएगा, तो ये आ जाएगा टोटल कॉस्ट आफ्टर स्वैप। अब विदाउट स्वैप और आफ्टर स्वैप तो कितना फायदा हो रहा है, फायदा बीपीएलआर बीपीएलआर कट हो जाएगा, तो फायदा निकालो, और फायदा कितना आ गया सर? सर फायदा आ गया हमारा 1.75%, कमीशन देने के बाद भी 1.5%। अब हमें क्या निकालना पड़ेगा, हमें निकालना पड़ेगा इफेक्टिव कॉस्ट क्या आ रहा है। तो इफेक्टिव कॉस्ट में डिजायर्ड बोरिंग वो कितना चाहता था, 2%, 2% में से माइनस कर दीजिए 1.5 नहीं उसका आधा, मतलब 0.75%, 2% में से माइनस कर दीजिए 0.75, तो इसका इफेक्टिव कॉस्ट पड़ रहा है 1.25%, और इफेक्टिव कॉस्ट इसका क्या पड़ रहा है, बीपीएलआर 1.75%। मेरे ख्याल से ये कर लोगे, इसमें मुझे ज्यादा रिव्यू, इसमें बहुत ज्यादा कॉन्सेप्ट मैं डिस्कस नहीं कर सकता, मैं इसमें आइडिया दे सकता हूँ कि कैसे करना, क्योंकि कॉन्सेप्ट के लिए तो यार रेगुलर क्लास ही देखनी पड़ेगी ना। ठीक है सर, बात समझ में। इट मीन सर हमें करना बस इतना है, वो जो चाहते पहले वो जोड़ दो, वो जो चाहते पहले वो जोड़ दीजिए, और फिर अपोजिट वो दो पर, वो फिक्स चाहते तो उसकी जगह फ्लोटिंग ले लीजिए, फिर इन दोनों के बीच का डिफरेंस निकाल लीजिए, उसमें से कमीशन माइनस करके जो आया है उसके उनके डिजायर्ड बोरिंग से माइनस कर दीजिए, बस और कुछ नहीं करना। मतलब सर अल्टीमेटली नेट गेन निकालना, तो नेट गेन तो ऐसे भी निकल सकता है ना, इन दोनों के बीच का डिफरेंस और इन दोनों के बीच का डिफरेंस, इन दोनों के बीच का डिफरेंस कितना आया था सर 2%, और इसका डिफरेंस कितना आया था 0.25%, तो इसमें से ये माइनस करके 1.75 आ गया। क्यों टाइम पास कर रहे हो सर? मैं टाइम पास नहीं कर रहा हूं सर, लिखना पड़ेगा आपको ऐसे, ठीक। और सिंपल सी बात है सर, फायदा कैसे हुआ, ये किसको कितना, ये कितना देना चाहता था 2, तो चलो 2 से कम देना पड़ रहा ना, आंसर कितना आया स्वैप की वजह से इसको कितना देना पड़ रहा 1.25, और ये भाई साहब जो है ये कितना देना चाहते थे सर, ये बीपीएलआर प्लस 2.5 देना चाहते थे, तो देखो ना कम हो गया, इसको तो बीपीएलआर प्लस 1.75% ही तो देना पड़ा, ठीक है। बाकी आपको मैंने बहुत फिगर विगर लेकर सब कैलकुलेट करके दिखा, चाहे आपकी एग्जाम ओरिएंटेड क्लास हो चाहे आपको रे-, की रेगुलर क्लास हो, दोनों में मैंने समझाया हूं, अमाउंट लेकर समझाया कि देखो ऐसे इफेक्ट पड़ता है, यहां नहीं समझा सकता, समय नहीं है। ठीक है सर, आगे चल रहा हूं। ये एक और क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 16, इसमें बच्चों के बड़े सारे डाउट्स हैं एक्चुअली। क्वेश्चन नंबर 16 आपके पास है।
इसमें इस क्वेश्चन में खास बात यह है कि आपको अपना दिमाग नहीं चलाना है, अपना जो क्वेश्चन बोल रहा है बस वैसे ही करते जाना, दैट्स इट। और बच्चे यहाँ ना अपना दिमाग चलाने की कोशिश करते कि नहीं सर स्वैप डिजाइन ऐसे होगा। देखो स्वैप डिजाइन का एक, एक रूल समझ लो, अगर दिया है, अ, इंस्टीट्यूट ने या नहीं ऐसे ऐसे डिजाइन करना तो वैसे ही डिजाइन करना, बस आप बात करता हूँ। अब मैं इसको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। दो कंपनी है, ए इनकॉर्पोरेशन और दूसरी कौन सी है, B incorporation. A incorporation, B incorporation. अब आगे सुनो, ए इनकॉर्पोरेशन को बोरो करना है डॉलर टू लाख और बी इनकॉर्पोरेशन को बोरो करना है दो लाख डॉलर के बराबर येन। एक बार एक्सचेंज रेट देखोगे तो ये एक्सचेंज रेट दिख रहा है, तो सर 120 इंटू दो लाख, तो येन 240 लाख। ठीक है, ठीक है। हमने एक रूल से समझ के रखा है, स्वैप में हमेशा ये रूल, दो पार्टी है तो जिसको जो चाहती है हम उससे वो बोरो नहीं करवाएँगे। It means A incorporation dollar borrow करना चाहती है ना बैंक से, उससे हम डॉलर बोरो नहीं करवाएँगे, उससे हम येन बोरो करवाएँगे। अब मैं यहाँ समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, ये एक बैंक हो गई और ये एक बैंक हो गई। इससे तो वैसे डॉलर बोरो करना था, पर ये हम बोरो क्या करवाएँगे, इससे येन बोरो करवाएँगे। मतलब ये इंटरेस्ट देगा तो किस पे देगा, येन पर। और येन के लिए ए इनकॉर्पोरेशन का रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना है, पांच परसेंट। बदले में इसके पास क्या आ जाएगा, येन कितना, 240 लाख। और येन क्या कर देगा, ये इसको ट्रांसफर कर देगा, येन कितना, 240 लाख। बात खत्म। इसको चाहिए क्या था, इसको येन चाहिए था, येन मिल गया, तो ये भी तो इसको कुछ देगा। यस, ये क्या करेगा, डॉलर बोरो करेगा, तो इधर से डॉलर आएगा, पर यहाँ इंटरेस्ट कितना देना पड़ेगा, बी इनकॉर्पोरेशन को इंटरेस्ट का रेट है 10%। क्या है इसके पास, डॉलर, और डॉलर इसने यहाँ ट्रांसफर कर दिया, कितना डॉलर, 2 लाख। बात खत्म। ये तो ठीक है, लेकिन स्वैप अरेंजमेंट जो हो रहा है उसमें कुछ बातें लिखी है, इसको इग्नोर नहीं कर सकते, अपना दिमाग नहीं चलाना, जो क्वेश्चन बोल रहा है वो करना। इसमें लिखा है They entered in a currency swap under which it is agreed that, अब जो बोला वो लिखोगे, B incorporation will pay, B पे करेगा ए को 1% over the yen loan interest which the latter will have to pay as a result of the agreed currency swap. Swap. बोल रहा है भाई साहब ऐसा है कि ए बी इनकॉर्पोरेशन पे करेगा किसको, ए को, कितना परसेंट, जो बोले येन लोन ले रखा है ना 5%, उससे 1% ज्यादा, मतलब टोटल 6% पे करेगा। फ्यूचर में जो इन्होंने येन लोन लिया है तो फ्यूचर में इंटरेस्ट पे करना पड़ेगा ना, कितना परसेंट, 5, तो बोले वो सामने वाली पार्टी 5 से 1% ज्यादा पे करेगी, मतलब 6% पे करेगी, ठीक है। इसके अलावा ए इनकॉर्पोरेशन रिम्बर्स कर देगा बी को कितना, 9%, बोले ए जो है वो बी को कितना दे देगा, 9% दे देगा, ठीक है। आपको बताना है कि गेन या लॉस हो रहा, आउटकम्स वगैरह बताना है, ठीक है, ये बोला है। अगर मैं कहूं कि इसका इफेक्टिव कॉस्ट परसेंटेज में कितना पड़ रहा है, आउटफ्लो माइनस इनफ्लो कितना जा रहा है, 5 जा रहा है और 9 जा रहा है, 5 जा रहा है प्लस 9 जा रहा है माइनस 6 आ रहा है, तो 5 प्लस 9 माइनस 6, तो इसका इफेक्टिव कॉस्ट कितना पड़ा है, 8%। अगर इसकी बात करो सर 10 जाएगा प्लस 6 जाएगा, 10 जाएगा प्लस 6 जाएगा माइनस 9 आ जाएगा, इसका इफेक्टिव क्या, 10 प्लस 6 माइनस 9, तो इसका इफेक्टिव कॉस्ट पड़ रहा है 7%। बात खत्म। इसका इफेक्टिव कॉस्ट पड़ा 8%। इट मीन्स इसको क्या चाहिए था, डॉलर डॉलर मिला, ये कितने परसेंट पे चाह रहा था, डॉलर डॉलर 9% पे, पर अगर देखो तो इसको तो 8% में ही बात बन गई ना यार, और क्या चाहिए। ये क्या चाह रहा था सर, ये येन, और मिला क्या, येन ही तो मिला। ये कितना दे देता येन के लिए अगर स्वैप नहीं होता तो, सर ये येन के लिए दे देता 8%, बोलो इसको कितने में मिला, 7 में मिल गया। पर इस क्वेश्चन को इंस्टीट्यूट ने फिगर में कैलकुलेट किया, बोले अमाउंट वगैरह बताओ, जो बताओ वो परसेंटेज में आंसर नहीं चाहिए, हमें डॉलर या येन में चाहिए। तो अब देखो इस क्वेश्चन को सॉल्व कैसे किया, प्रेजेंटेशन कैसे। सबसे पहले ए इनकॉर्पोरेशन की बात करो, डायग्राम इंपॉर्टेंट है। यहां से उधार लेगा और इधर ट्रांसफर कर देगा, यहां से क्या उधार लेगा, येन, और येन इधर ट्रांसफर कर देगा। तो वही काम किया, बोरो येन फ्रॉम बैंक, आया येन और बी को दे दिया, गया येन, और उधर से क्या आ गया, आज के दिन, आज के दिन, आज की बात कर रहा हूं, डॉलर आ गया। तो सिंपल सिंपल बात है, इसके पास को डॉलर चाहिए था, डॉलर मिल गया। एक साल बाद, मैं अभी सिर्फ बात किसकी कर रहा हूं, ए इनकॉर्पोरेशन की। एक साल बाद क्या है, एक साल बाद भाई इधर से मिलेगा, इधर तो येन देना पड़ेगा आपको, येन उधार लिया था ना, तो येन पे इंटरेस्ट देना पड़ेगा पांच परसेंट, किसको, बैंक को। तो इंटरेस्ट पैड कर दिया 240 लाख का पांच परसेंट गया, क्या गया, येन गया, येन गया। इधर से आ गया छह परसेंट, किससे, बी इनकॉर्पोरेशन से। तो ये देखो 240 का पांच परसेंट नहीं आ रही है, छह परसेंट है, मिस्टेक है कैलकुलेट, यहाँ मिसप्रिंट है, छह परसेंट, छह परसेंट आ गया। तो चौदह लाख चालीस हजार क्या आया, ये येन आया, ये। एक बात और है, इसको देना भी तो पड़ेगा नौ परसेंट, किसका, क्योंकि डॉलर है तो डॉलर का दो लाख का नौ परसेंट देना पड़ेगा बी इनकॉर्पोरेशन को, तो गया तो डॉलर अठारह हजार। तो सर उस हिसाब से हमारे पास डॉलर अठारह हजार गया है, पर येन दो लाख चालीस हजार का हमको फायदा है। यस, हमें सर अब इसको सॉल्व कैसे करें, इसको डॉलर में कन्वर्ट करें कि डॉलर को येन में कन्वर्ट करें, इंपॉर्टेंट है ये, बस इंपॉर्टेंट है ये सुनना ध्यान से। ए इनकॉर्पोरेशन चाहता क्या था डॉलर में, तो ए इनकॉर्पोरेशन के लिए जो इंटरेस्ट का कैलकुलेशन करना पड़ेगा ना, वो डॉलर में ही दिखाना पड़ेगा। तो मैंने इसको डॉलर में ही दिखाया है, यहां मेरे पास डॉलर जा रहा है और येन आ रहा है, तो उसको मैंने डॉलर में कन्वर्ट कर दिया। तो टोटल मिलाकर डॉलर सोलह हजार का मेरा इंटरेस्ट है, किस पे, दो लाख पे, तो परसेंटेज कितना आ गया, आठ परसेंट। तो गेन कितने का दिख रहा है आपको, वन परसेंट। ऐसे ही मैंने किसका किया होगा, बी इनकॉर्पोरेशन। आप यहां खड़े हो जाओ, आपको समझ में आएगा। उधर से आया डॉलर, आज की बात हो रही है, और जो डॉलर नहीं, डॉलर उधर से नहीं आया, बैंक से लिया डॉलर और ए को दे दिया डॉलर, और ए ने भाई साहब ने कितना येन पहुंचाया था, तो ये तो आज मुझे येन चाहिए था, येन मिल गया। एक साल बाद इंटरेस्ट पेड करना पड़ेगा, मैं भी हूं ना, मैंने तो डॉलर उधार लिया था तो इंटरेस्ट पे करना पड़ेगा, तो मेरे जब जेब से गया डॉलर। अच्छा उधर से भी तो कुछ आया था, येन आया था क्या, नहीं उधर से डॉलर आ गया था अठारह हजार, ये अठारह हजार है, ठीक है। कैलकुलेशन देखते हुए, मिस प्रिंट है बहुत सारा, प्लीज देखते हुए चलना, ठीक है सर। अब इंटरेस्ट ट्रांसफर, और मैंने येन दिया, बस यहां देखना कि यहां मुझे कैलकुलेशन येन में चाहिए, तो मुझे डॉलर को येन में कन्वर्ट करना पड़ेगा। दो हजार इंटू एक सौ बीस, अच्छा ये भी माइनस माइनस प्लस कर दिया, ठीक है चल जाएगा। तो टोटल मिलाकर मेरे ख्याल से आप कैलकुलेशन आप कर लोगे, ठीक है। तो स्वैप खत्म हुआ हमारा, स्वैप में इतना ही था सर। आगे क्या, आगे कैप कॉलर फ्लोर करवाने वाले हैं। तो स्वैप में देखा जाए तीन, एक हमने क्या किया प्लेन वनीला स्वैप, दूसरा ओवरनाइट इंडेक्स स्वैप, जैसे बोलूँगा आपको याद आएगा यार ये वाला क्वेश्चन था, और तीसरा टू पार्टी स्वैप में के दो क्वेश्चन किया, हालाँकि ये करेंसी स्वैप भी बोलते पर एक्चुअली करेंसी स्वैप बोल सकते हो आप कि यही करेंसी स्वैप है। अब आगे लास्ट टॉपिक बचा हमारा कैप कॉलर और फ्लोर, खत्म करते क्लास। तो अगला टॉपिक पे चलते कैप कॉलर फ्लोर। चलो जी खत्म करें टॉपिक। यस, लास्ट पार्ट जिसका नाम है कैप फ्लोर और कॉलर। ये ऑप्शन की तरह है, सीधी सी बात है। कैप का मतलब कॉल ऑप्शन, फ्लोर का मतलब पुट ऑप्शन। सर समझाओगे? हाँ समझा देता हूं। राम फिर से, और उसको लग रहा है कि फ्यूचर में लेबर लाइबोर बढ़ने वाला है, और कितने परसेंट से बढ़ने वाला, अगर इसको लग रहा है कि बढ़ने वाला है और कितने परसेंट से एक रेट ले लेते हैं, मान लो आठ परसेंट पे इन्होंने कैप खरीद लिया, मतलब कॉल ऑप्शन खरीदा। अगर आठ परसेंट से ऊपर जाएगा, आठ परसेंट से ऊपर जाएगा तो हम कैप एक्सरसाइज करेंगे, और आठ परसेंट से नीचे जाएगा तो हम कैप एक्सरसाइज नहीं करेंगे। आठ परसेंट से ऊपर जाएगा तो हमको पैसा मिल जाएगा। This is cap call option. Call option बोलो कैप बोलो एक ही। अगर ये कैप ना होकर फ्लोर होता, फ्लोर मतलब पुट ऑप्शन, आठ परसेंट से नीचे जाएगा तो हम एक्सरसाइज करेंगे, इसको बोला जाता है पुट ऑप्शन या फ्लोर। बहुत ज्यादा डिटेल में नहीं जाना। एक होता है एक स्ट्रेटजी बनाना होता है जिसका नाम होता है कॉलर। अब समझना कॉलर स्ट्रेटजी क्या होती है। कॉलर जैसे ऑप्शन में होता है ना बुल, बियरिश, स्ट्रैडल, स्ट्रैंगल, जो आपने रिवीजन किया ही नहीं, जो पढ़ा नहीं, मैं कॉलर स्ट्रेटजी की बात कर रहा हूं। ठीक है सर, समझाइए क्या होता है कॉलर। बदले में यहां प्रीमियम देना होता है, याद रखना। आपने कैप बाय किया आठ परसेंट पे, मतलब आपको मालूम है कि आपने शर्त लगाया है कि रेट ऑफ इंटरेस्ट आठ परसेंट से ऊपर जाएगा, आपको विश्वास है। तो बदले में आपने क्या किया सर, हमें प्रीमियम देना पड़ा, प्रीमियम पेड करना पड़ा, क्योंकि आपने कैप खरीदा है। तो भाई जब लग ही रहा है कि रेट बढ़ेगा, प्रीमियम भी देना पड़ा, तो जब लग ही रहा है तो एक काम करो ना, आप फ्लोर बेच दो।
अच्छा सर, सेल कर दो आप फ्लोर, और रेट कोई भी ले लो, रेट कुछ भी हो सकता। मान लो आपने पांच परसेंट पे फ्लोर बेच दिया, इससे ज्यादा तो नीचे नहीं जाएगा ना, पांच एक मा-, आठ से नीचे भी कर सकते थे, पर मैंने कहा यार थोड़ा सा मार्जिन लेके चलो, चार पांच परसेंट से नीचे जाएगा ऐसा करके फ्लोर बेच दिया। आपको मालूम है रेट ऑफ इंटरेस्ट तो ऊपर, बदले में क्या होगा मालूम है सर, बदले में हमको प्रीमियम रिसीव हो जाएगा, प्रीमियम मिल जाएगा। That's it. उससे फायदा क्या होगा, क्योंकि रेट बढ़ेगा तो आपके प्रीमियम की रिकवरी भी हो गई, क्योंकि कैप के लिए तो आपको प्रीमियम देना पड़ रहा था। एक फायदा क्या होगा, रेट क्योंकि ऊपर जाएगा तो फ्लोर ऑटोमेटिक लैप्स हो जाएगा, बात ही खत्म कर दो। फ्लोर नीचे जाएगा, रेट ऑफ इंटरेस्ट तो नीचे जाने वाला नहीं है, तो फ्लोर तो लैप्स हो जाएगा और आपको पैसा भी मिल जाएगा। हमें फायदा कब होगा, जब रेट ऊपर जाएगा। हमें लॉस कब होगा, हमें सामने वाले को पे ऑफ देना पड़ेगा। कब देना पड़ेगा, जब रेट पांच परसेंट से नीचे जाएगा। That's it. तो एक स्ट्रेटजी जिसको बोलते हैं कॉलर्स, तो ये मेरे ख्याल से ये आप पढ़ लोगे। टोटल मिलाकर इसके दो टाइप की वैरायटी के क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन पे बवाल मचा हुआ था, क्यों मचा हुआ था वो भी मैं डिस्कस कर लेता हूं, पर अभी सुनोगे ध्यान से। X Y Z incorporation issue a euro ten million floating rate loan on first July दो हज़ार तेरह। कुछ बच्चों को ये इश्यू शब्द से प्रॉब्लम आ गई, उनका ये कहना सर इश्यू शब्द लिखा है मतलब हम लोन दे रहे हैं, तो मतलब हमको इंटरेस्ट मिलेगा ना भैया। सर इश्यू का मतलब है यहाँ बॉन्ड्स, बॉन्ड्स इश्यू कर रहे हैं, बॉन्ड्स इश्यू मतलब हमने पैसा उधार लिया, हमें इंटरेस्ट देना पड़ेगा, बॉन्ड्स इश्यू हो रहे हैं, ठीक है, ठीक है। और इश्यू कब हो रहा है सर, फर्स्ट जुलाई। आप समझना यहाँ क्या प्रॉब्लम है, फर्स्ट जुलाई दो हजार तेरह, ठीक है sir. With resetting of coupon rate every six month is equal to, कितने पे उधार लिया आपने सर, हमने उधार लिया है लाइबोर प्लस फिफ्टी बेसिस पॉइंट मतलब point five. X Y Z interested in, in a collar strategy by selling a floor and buying a cap. Cap buy कर रहे हैं और फ्लोर सेल कर रहे हैं, यहां तक कोई समस्या नहीं। Three year cap and sell three year floor detail, notional principal ले लीजिए ten million, six month LIBOR rate है चार परसेंट फ्लोर, मतलब सर चार परसेंट से नीचे जाएगा तो सामने वाला फ्लोर एक्सरसाइज करना पड़ेगा, हमें देना पड़ेगा। और सात परसेंट पर कैप, मतलब सात परसेंट से ऊपर जाएगा तो हम कैप एक्सरसाइज कर लेंगे, यहां तक कोई समस्या।
प्रीमियम जीरो, जीरो क्यों लिखा मालूम है? क्योंकि कैप के लिए देना पड़ा, फ्लोर के लिए मिल रहा, तो बोले दोनों बराबर है, जबकि एक्चुअल में ऐसा होता नहीं। चलो जो बोलोगे वो हम लिख रहे हैं, ठीक है। Using the following data you are required to determine effective interest paid out at each reset date. ये एक समस्या है, यही एक समस्या वो जो मैं आपको समझाने की कोशिश करूं। और average overall effective rate of interest. तो अब समस्या क्या है सुनना, किस डेट में एक एक्चुअल में कैप कॉलर फ्लोर में होता क्या है, बस ये समझाने की कोशिश करूंगा। एक जुलाई, तो छह माह कब खत्म होगा? इकतीस बारह। इसको थोड़ा अच्छे से लिखो ना, क्योंकि इसी पे तो बवाल मचा हुआ, तो इसी पे बात करनी है मुझे। सर टाइम लग रहा है, हाँ लग जाने दो टाइम पर, समझना जरूर है, ये बात आपको अच्छे से समझना है एक्चुअली। ये एक जुलाई, कौन सा ईयर है? 2013। छह माह कब खत्म हो गए? इकतीस बारह दो हजार तेरह। और यहां से छह माह कब खत्म हो गए? तीस छह दो हजार चौदह। ठीक, आपने कैप खरीदा है कितने परसेंट पे? सात परसेंट पे कैप खरीदा है, सात परसेंट से। लोन कब ले रहे हो सर? लोन एक जुलाई को ले रहे हो। क्या रेट है सर? लाइबोर प्लस पॉइंट फाइव पर। ठीक है, अब सर कैप आपने कब खरीदा? कैप यहां खरीदा, यहां। अब इंपॉर्टेंट है रेट। रेट यहां का आठ परसेंट हो गया, मान लो इस क्वेश्चन को भूल जाओ, रेट हो गया यहां का आठ परसेंट, तो क्या कैप एक्सरसाइज होगा? यस, लाइबोर का रेट यहां का देखा जाता है, रेट कैलकुलेट। अगर मैं कह रहा हूं आपको बैंक वाले को देना है छह महीने का इंटरेस्ट, तो रेट किधर का देखोगे? रेट यहां का देखोगे, रेट तो ये वाला देखोगे ना, एक तारीख को जिस दिन आप लोन ले रहे हो उस दिन रेट क्या है। ठीक है, it means मैं जब पहला कैलकुलेशन करूंगा तो मैं यहां से यहां तक करूंगा, यही होता है एक्चुअल में। और कैप एक्सरसाइज होगा कि नहीं, मुझे यहां का रेट देखना पड़ेगा। किस्मत से इस क्वेश्चन में यहां का रेट नहीं दिया, तो फिर हम क्या करेंगे, हम इस पीरियड को इग्नोर कर देंगे। छोड़ो जी, इस पीरियड को इग्नोर ही कर देते। अब यहां का रेट तो दिया है ना, यस, और यहां का रेट कितना दिया है, छह परसेंट।
छह परसेंट एक्चुअल में ऐसा होता है। तो अब मुझे यहाँ से यहाँ तक का कैलकुलेशन करना पड़ेगा। वैसे तो छह छह माह में बात खत्म हो जाएगी, मुझे बैंक वाले को देना कितना पड़ेगा। अगर लाइबोर का रेट छह परसेंट हो गया तो मुझे बैंक वाले को देना पड़ेगा सिक्स पॉइंट फाइव परसेंट। कितने महीने का इंटरेस्ट देना पड़ेगा? छह महीने का। बिल्कुल कॉमन सेंस लगाओ यार, क्यों दिन गिनने के चक्कर में परेशान कर रहे हो बच्चे को? आईसीएआई यही कर रहा है यार, छह छह महीने का कैलकुलेशन करो, खत्म करो। पर आईसीएआई डेज के बेसिस पे कर रहा है, तो चलो दिन भी काउंट कर लेते हैं, यहाँ से यहाँ तक कितना दिन हुआ। अब मैं काउंट करने की कोशिश करूँ, दिसंबर छोड़ दो, जनवरी का कितना दिन, इकतीस। मैं क्या निकालने की कोशिश कर रहा हूँ कि बैंक वाले को मुझे ब्याज कितना देना पड़ेगा। बैंक वाले को देना पड़ेगा मुझे छह परसेंट लाइबोर हो गया तो छह प्लस पॉइंट फाइव परसेंट, ठीक है। तो कितने मिलियन पर सर, कितने मिलियन पर यहाँ अमाउंट है? दस मिलियन पे, पाउंड दस मिलियन लिखा है। तो मैं अगर ऐसे करूँ, मेरा, मेरा पहला ये था कि यार इंटरेस्ट कैसे कैलकुलेशन होगा, तो दस मिलियन पाउंड है, पाउंड दस मिलियन इंटू छः, सिक्स पॉइंट फाइव परसेंट है ना, सिक्स पॉइंट फाइव परसेंट इंटू छह महीने का सिक्स बाई ट्वेल्व। आईसीएआई ने ऐसा नहीं किया, उसका कहना है हमको डेज के बेसिस पे चाहिए। चलो भाई, कहीं बोला है कि कहीं नहीं बोला, डेज के बेसिस पे। हमने कहा चलो डेज के बेसिस पे करवा देते। पाउंड दस million into six point five percent, days के बेसिस पे यहीं से गिनेंगे। मैंने फिर से बोल रहा हूं, इसी दिन का रेट देखा जाता है। तो चलो मैं कैलकुलेट कर रहा हूं यहाँ से यहाँ तक, तो दिसंबर जनवरी का इकतीस, फेब का अट्ठाईस, ठीक है। अब यार आप लीप ईयर वगैरह में आ जाओगे तो अलग बात है, वैसे चौदह डिवाइडेड बाय ये लीप ईयर नहीं है, ठीक है, ठीक है। अट्ठाईस, इकतीस, अट्ठाईस हो गए, और जनवरी हो गया, फेब हो गया, मार्च में तो इकतीस ही दिन होते हैं, अप्रैल में तीस दिन होते हैं, अप्रैल में तीस दिन होते हैं, मई में इकतीस और जून में तीस दिन काउंट कर लेते कितने दिन हो रहा है। इकतीस प्लस अट्ठाईस प्लस इकतीस प्लस तीस प्लस इकतीस प्लस तीस, टोटल मिलाकर यहाँ के दिन काउंट करोगे तो 181 डेज होते। कोई दिक्कत है? क्योंकि ये वाला पीरियड मैंने इग्नोर कर दिया, दिया ही नहीं है यहाँ का, तो 181 डेज। और मैं बच्चों से ये बोल रहा था कि चलो पहला वाला इग्नोर कर देते 181। दिक्कत ये है कि इन भाई साहब ने 184 डेज ले रखे। अभी अभी सुनो के गड़बड़ मत करना, मेरी पूरी बात सुनो। अब मैं फंस गया, मैं फंसा, मैं करूँ तो क्या करूँ? मैंने कहा यार इंस्टीट्यूट को फॉलो करो, आप यहाँ से यहाँ का दिन ले लेना, बस बात। काउंटिंग में 184 डेज ले लेना। और कहाँ से काउंट किया गया? यहाँ से काउंट किया गया, यहाँ तक 180।
और इसी तरह से मैंने नहीं, सारे टीचर्स ने ऐसे ही करवाए। उसकी एकमात्र वजह क्या थी कि चलो यार आईसीएआई जो फॉलो कर रहा है वो फॉलो कर देते। पर ठीक एक अटेम्प्ट पहले जो क्वेश्चन आया, उन्होंने ये क्वेश्चन कहाँ का उठा के रखा, मैंने स्टडी मैट प्रैक्टिस मैनुअल का। लेकिन अब जो क्वेश्चन आया, बच्चों ने क्या किया, बच्चों ने वही किया जो मैंने बोला। और मैंने क्या बोला, जो, अ, आईसीएआई कर रखा था। तो मैंने कहा भाई ठीक है 184 डेज ले लेना, आप मान लेना कि यहां लोन लिए ना तो यहां से यहां तक का काउंट करेंगे, ठीक। वो मेरी गलती थी। मैंने कहा कॉन्सेप्ट को छोड़ो, आईसीएआई को फॉलो करो। आपने आईसी, आपकी गलती नहीं है, बहुत सारे बच्चों का मेरे पास सजेस्टेड आया, एक एक शब्द मिल रहा था, उसके बाद बच्चों को जीरो नंबर दिया गया। और सर अभी ये सब सुनाने का टाइम नहीं है, रिवीजन है, रिवीजन की तरह, अब रिवीजन की तरह बात करूं। ये प्रैक्टिस मैनुअल का क्वेश्चन है, अब सजेस्टेड खोल लेना दो अटेम्प्ट पहले का। उन्होंने मेरी बात को माना और उन्होंने कहा हाँ जी गलती हो गई थी और गलती से हमने यहाँ लिख लिया था, यहाँ 181 डेज लिखना। It means कहां से कहां तक का काउंट होगा डेज, यहां से यहां का रेट दिया तो यहां से आगे वाले दिनों का काउंट। तो सर ये क्वेश्चन का सॉल्यूशन गलत है, गलत है। यहां मुझे 181 डेज के हिसाब से काम करना पड़ेगा, यहां वन मतलब यहां से आपको 31/12 तक जाना पड़ेगा। बात समझ में आ रही है मैं क्या बोल रहा हूं? अगर ज्यादा दिक्कत है तो मैं इसका डिटेल में वीडियो डाल दूंगा अगर आपको लगेगा तो। सर ऐसी बात है, हाँ जी ऐसी बात है। और इस पे बच्चों को जीरो नंबर दे रहा है, भाई क्या लॉजिक है यार, डेज दिन गिनने के आप नंबर दे रहे हो यार। यहां तो मेरा बस चलता तो मैं छह छह महीने का निकालता, बात खत्म। सर करना क्या है, ये क्वेश्चन, ये क्वेश्चन गलत है, आज के सजेस्ट के हिसाब से ये क्वेश्चन गलत है, यहाँ डेज 181 होगा, फिर आप समझ गए हो कि किस तरह से काउंट। ठीक है, मुद्दे की बात करते हैं। कैप कब एक्सरसाइज होगा, ये गलत लिखा हुआ है सर, जब 7% से ऊपर होगा, और फ्लोर कब एक्सरसाइज होगा, जब 4% से नीचे होगा। That's it, ठीक है। अब लाइबोर का रेट ये, ये लिखा हुआ है। हम, हमसे मांगा क्या है इस क्वेश्चन में, हमसे मांगा इफेक्टिव इंटरेस्ट पेड, मतलब यार बैंक वाले को जो पेड कर रहा है, बैंक लोन लिया तो बैंक वाले को पेड कर रहा है, पर कैप या फ्लोर से मुझे कुछ मिलेगा तो वो घटाने के बाद नेट मेरा कितना इंटरेस्ट पड़ रहा है इन परसेंटेज। तो अब तैयार है हम लोग, हमें बैंक को देना है, बैंक वाले को लाइबोर प्लस पॉइंट फाइव परसेंट, मतलब 6 है तो मुझे कितना देना पड़ेगा 6.5%, कितने पे, 10 मिलियन पे। तो 10 मिलियन पर मुझे देना 6.5% इंटू कितने दिन का, इसने 184 डेज का निकाला, आप निकाला इंटू 181 डिवाइडेड बाय 365।
तो ये आ जाएगा three double two three two eight. आप सुधार लेना इस क्वेश्चन को। ऐसा सर आप भी सुधारिए, मैं नहीं सुधारा, ये आपके इंस्टीट्यूट का क्वेश्चन पहले से पड़ा हुआ है, मैं इस पर ठीक अलग से वीडियो डाल दूँगा। ठीक, अब कैप एक्सरसाइज होगा कि नहीं होगा? सर रेट हो गया 6.5 परसेंट। सर ये बेटे ये मत देखना, कैप के लिए सिर्फ जो बैटिंग हो रही है वो लिबोर पे हो रही है, लिबोर प्लस पॉइंट फाइव पे मत होना, ये गलती मत कर देना बच्चे, और गलती कर देना। इंस्टीट्यूट ने भी गलती किया था किसी जमाने में, उसने वो भी सुधार लिया। बैटिंग किस पे हो रही है? सिक्स परसेंट। ठीक सर, कैप भी नहीं होगा, फोर भी नहीं होगा, रेट हो गया सेवन पॉइंट फाइव परसेंट, तो हमको देना पड़ेगा इंटरेस्ट कितना, आठ परसेंट। अब हम कैप एक्सरसाइज करेंगे कि नहीं? अब करेंगे हम कैप एक्सरसाइज। बोलो कितना सर, सात परसेंट से ऊपर हो गया, कितना हो गया? सेवन पॉइंट फाइव हो गया, पॉइंट फाइव परसेंट का फायदा। कभी कभी बच्चे क्या करते हैं सर, आठ परसेंट तो आठ, आठ परसेंट का नहीं, इससे कंपैरिजन तो फायदा हुआ तो ये, क्योंकि ये देना है, ये देना है और ये मेरा बच गया तो ये आ गया आंसर। इसी तरह से चार से नीचे में फ्लोर एक्सरसाइज होगा, इट में सामने वाला मुझसे ले जाएगा, ये मुझे बैंक को देना पड़ेगा, ये मुझे सामने वाले को देना पड़ेगा। तो टोटल 1096 डेज में मुझे इतना इंटरेस्ट पड़ रहा है, कितने पे? 10 मिलियन पे। 10 मिलियन पे इतना इंटरेस्ट पड़ रहा है 1096 डे में, तो 365 दिन में कितना, तो आंसर आ रहा 5.51%। पर इसमें पूरा की पूरा कैलकुलेशन डेज की वजह से पूरा चेंज हो जाएगा, जहाँ 184 है वहाँ 181 आ जाएगा। और कहीं यहाँ देख लेना, अगर, अ, अगर लीप ईयर होगा तो वो भी देख लेना भाई, ठीक है। क्वेश्चन सावधानी से करना, और इस क्वेश्चन करने एक कॉन्सेप्ट समझा दिया, इस क्वेश्चन की करने की अपेक्षा सजेस्टेड में जाना, दो साल पहले, दो अटेम्प्ट पहले की क्वेश्चन है उसको देख लेना, ठीक है जी। और एक क्वेश्चन है, ये वाला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 23, खत्म कर रहे हैं हम क्लास। क्वेश्चन नंबर 23 पे जाइए, क्वेश्चन नंबर 23 पे आइए। क्या बोल रहा है जरा देखें, लिखा sir X Y Z limited borrow कर रहे हैं, कितना मिलियन, 15 million of 6 month LIBOR plus 10%। Borrow कर रहे हैं तो हमको देना पड़ेगा जो लाइबोर का रेट होगा प्लस उसमें 10% जोड़ के। पीरियड कितना है, 24 महीने, वन टू थ्री फोर, छह छह माह का है। द कंपनी को ऐसा लग रहा है 6 मंथ लाइबोर लिखा है ना यार, इसलिए मैं छह छह महीने का ले रहा हूँ, छह महीने छह महीने छह महीने छह महीने। The company anticipated rise in LIBOR, इनको लग रहा है कि लाइबोर बढ़ेगा इसलिए उसने कैप बाय किया, तो प्रीमियम भी देना। स्ट्राइक प्राइस कितना, आठ, आठ परसेंट से ऊपर जाएगा लाइबोर तो हम कैप एक्सरसाइज करेंगे।
प्रीमियम कितना देना पड़ा और लमसम एक साथ देना पड़ा one percent, one percent for the entire reset period. Fix rate of interest कितना है? सात परसेंट पर एनम, पता नहीं क्यों दिए। Actual position of LIBOR during the forthcoming period, और लाइबोर तीन ही पीरियड का दिया है, फिर मान लो पहले पीरियड का नहीं दिया तो हम तीन से काम कर लेंगे। You are required to show how far interest rate risk is hedged through cap option. बोले कैप ऑप्शन की वजह से बताओ इंटरेस्ट रेट रिस्क किस तरह से हेज। उसमें बस वो ही काम करूंगा, मुझे बैंक वाले को कितना देना है, कैप खरीदने की वजह से मुझे कितना फायदा हो गया, और फिर वो माइनस करके देखूंगा कि मुझे इफेक्टिव कितना देना पड़ रहा है। दैट्स इट, इतना ही काम बचा। पर प्रीमियम भी है इस क्वेश्चन में, पिछले क्वेश्चन में प्रीमियम नहीं था। तो सर प्रीमियम कितना है? प्रीमियम की बात करो कितना है, पाउंड पंद्रह मिलियन का वन परसेंट, तो sir pound one lakh fifty thousand है। पर ये वन लाख फिफ्टी थाउजेंड एक साल का है, एक बार का, एक साथ, तो बता सकते हो कि हर पीरियड का कितना हुआ, बांट सकते हो हर पीरियड का कितना हुआ, यहां का कितना हुआ, यहां का कितना हुआ, यहां का कितना, क्योंकि मुझे अलग-अलग पे ऑफ दिखाना पड़ेगा। तो सर एक लाख पचास हजार डिवाइडेड बाय चार, थर्टी सेवन फाइव हंड्रेड, ऐसा नहीं करते, इससे, इससे time value of money, time value of money ignore कर रहे हो। तो मुझे क्या करना पड़ेगा, मुझे इक्वल निकालना पड़ेगा। वो कैसे निकालते हैं, मैंने कहा एक लाख पचास हजार है कितने पीरियड का, तो रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना, सात, सात परसेंट, तो छह छह महीने का कितना आ जाएगा fix rate of interest sir three point five percent. तो इसका प्रेजेंट वैल्यू एन्युटी फैक्टर से डिवाइड करना पड़ेगा, मुझे एमोर्टाइज करना पड़ेगा। वो मैंने आपको समझा दिया कैसे एमोर्टाइज करना। मैं सबसे पहले प्रीमियम इक्वल एमोर्टाइज करना, मुझे हर पीरियड का प्रीमियम निकालना है। ये है लमसम पीरियड प्रीमियम, तो हर पीरियड का प्रीमियम कैसे निकाला जाएगा, तो ये देखो, ये है, ये आ गया प्रीमियम। डिस्काउंटिंग रेट है सात परसेंट, तो साढ़े तीन परसेंट दिया, और साढ़े, साढ़े तीन परसेंट का मैंने ये निकाला प्रेजेंट वैल्यू एन्युटी फैक्टर। कैसे निकालते हैं मुझे समझाने की जरूरत नहीं है, ठीक है। तो ये निकला, ये निकला मेरा प्रेजेंट वैल्यू एन्युटी फैक्टर। तो उससे आ रहा है प्रीमियम हर साल का ऑन एन एवरेज, एमोर्टाइजेशन बोलते हैं, फोर जीरो एट थ्री एट, ठीक है जी। और मैं कैसे कर रहा हूं क्वेश्चन, मैं ऐसे कर रहा हूं। अब देखो ध्यान से, कितने परसेंट पे कैप एक्सरसाइज होगा, आठ परसेंट। बैंक वाले को मुझे क्या देना पड़ेगा, लिबोर। अगर नौ हो गया तो बैंक वाले को देना पड़ेगा लिबोर प्लस टेन परसेंट, उन्नीस परसेंट। ये जा रहा है बैंक वाले को। पर आठ परसेंट से ऊपर में कैप एक्सरसाइज, तो बोलो यहां कैप एक्सरसाइज होगा कि यस, कितने परसेंट का फायदा, एक परसेंट का। तो पंद्रह मिलियन पंद्रह मिलियन इंटू एक percent divided by two, seventy five thousand इतना बैंक वाले को देना पड़ेगा, पर इतना कैप का रिसिप्ट हो जाएगा, रिसिप्ट हो जाएगा, रिसिप्ट हो जाएगा, और प्रीमियम तो मुझे देना पड़ेगा। तो ये पैसा जाएगा, ये पैसा जा रहा है और ये मेरा बच रहा है, तो टोटल मिलाकर मुझे इतना इफेक्टिव इंटरेस्ट देना पड़ा। ठीक है, तो अब मैं ये कह रहा हूं कि टोटल मुझे बैंक वाले को इतना देना पड़ा, लेकिन नेट तो मुझे इतना ही तो जा रहा है, तो यार मैंने इंटरेस्ट बचा लिया इसकी वजह से, और कितना इंटरेस्ट बचा लिया, इन दोनों का डिफरेंस कर लेना, 214986, खत्म। कि मैंने कैप खरीदने की वजह से ये जो मेरा कैप का रिसिप्ट है इतना मैंने बचा लिया, that's it, और कुछ नहीं था इस क्वेश्चन। प्रेजेंटेशन अलग है, आईसीएआई का इस क्वेश्चन में प्रेजेंटेशन अजीब सा है। एक तो उसने प्रीमियम को एमोर्टाइजेशन किया, इससे ठीक हूं, थोड़ा बहुत अंतर आ रहा है, वही किया अल्टीमेटली 40867। अब उसका क्या कहना सुनना, उस, उसने ये टेबल बनाया भाई, सर ये टेबल क्या कह रही, टेबल कुछ नहीं कह रही, टेबल वही कह रही, बोले हमको एक्स्ट्रा देना पड़ रहा है। मतलब सर क्या कहना चाहते हो? कहना ये चाहते हैं कि देखो लाइबोर कितना है 9%, बोले स्ट्राइक प्राइस कितना 8, तो बोले एक्स्ट्रा हमको इंटरेस्ट देना, क्यों स्ट्राइक, स्ट्राइक प्राइस से क्यों कंपैरिजन कर, कर रहा भाई, मुझे समझ में नहीं आ रहा। बोले हमको एक्स्ट्रा देना पड़ा बैंक वाले को 1%, ऐसा उसका प्रेजेंटेशन है। बोले बैंक वाले को हमको देना पड़ा एक्स्ट्रा 1%, ठीक है भाई, एडिशनल रिसीप्ट फ्रॉम बैंक, और हमें कैप एक्सरसाइज हो जाएगा तो हमें 1% का फायदा हो जाएगा, और प्रीमियम पैट कितना है ये, तो फिर उसने नेट अमाउंट रिसीव्ड निकाला, ये कहीं गड़बड़ है। अच्छा इसमें से ये एक्स्ट्रा देना पड़ रहा है, ये मुझे बैंक वाले को, देखो कैसे कर रहा है क्वेश्चन, अजीब सा, ऐसा सर हो गया ना, इसको क्यों रटवा रहे हो, ये आ गया तो कम से कम 8 नंबर मिल जाए। बैंक वाले को एक्स्ट्रा देना पड़ रहा है, 8% से ऊपर हो गया, 9% हुआ तो 1% एक्स्ट्रा देना पड़ रहा। बैंक वाले को कितना एक्स्ट्रा देना पड़ रहा है, स्ट्राइक प्राइस से कंपैरिजन किया, ठीक है। यहाँ कैप एक्सरसाइज हो रहा है, यहाँ प्रीमियम काटने के बाद नेट हमको इतना मिल रहा है, कहां से, कैप एक्सरसाइज करने से। तो फिर उसका ये कहना कि देखो बैंक वाले को एक्स्ट्रा ये देना पड़ा, पर कैप एक्सरसाइज करने से हमें ये मिल गया, तो जो एक्स्ट्रा देना पड़ा उसकी अपेक्षा हमने पैसा बचा लिया, इतना पैसा बचा भी तो लिया, तो नेट एक्स्ट्रा कितना गया हमारे पैसे, तो इसमें से उसने ये माइनस कर दिया, आंसर उतना ही आ जाएगा। रट्टा मारना पड़ेगा ये question. Thank you so much.
बहुत टाइम लग गया और लास्ट में ज़्यादा टाइम लग गया, ढाई ढाई घंटे का था नहीं, दो घंटे का था। लास्ट के दो क्वेश्चन क्योंकि मुझे थोड़ा बताना था कि क्या गलतियां हो रही है, इसी वजह से। तो देखा जाए तो इंटरेस्ट रेट स्वैप में एक एफ आर ए, हेजर्स और इस, इस आर्बिट्रेजर वो कर लिया हमने। एफ आर ए के बाद अगर हम आगे चलो तो एक इंटरेस्ट रेट गारंटी थी, हाँ सर उसमें इंटरेस्ट रेट गारंटी भी हो गया सर, वो समझ में आ गया। एक था इंटरेस्ट रेट फ्यूचर जिसमें टी बिल पर बैटिंग कर रहे थे, हाँ सर वो भी समझ में आ गया। उसके बाद फिर आगे चले तो स्वैप आ गया। स्वैप में एक प्लेन वनीला स्वैप था, उसमें फिक्स फ्लोटिंग, <coughs> एक था ओवरनाइट इंडेक्स स्वैप, याद है ना, हाँ सर ओवरनाइट जिसमें डेली कंपाउंडिंग होता था। एक था टू पार्टी स्वैप, मतलब जो जो चाहता उसकी अपेक्षा कुछ और दिलवा दो इसको, ठीक है सर वो भी हो गया। उसके बाद आगे चले, उसके बाद हमने कैप कॉलर फ्लोर पढ़ा, ये दो क्वेश्चन बेकार वाले, खत्म, इतना ही तो है। Thank you so much, bye bye. अगला टॉपिक कोशिश कर रहा हूं जल्दी जल्दी रिकॉर्ड करने का, अगला टॉपिक होगा फॉरेक्स। Test Paper अपलोड कर रहा हूं तो चाहो तो आप टेस्ट दे दीजिएगा, आपकी मर्जी, टेस्ट देना नहीं देना आपकी मर्जी, बाकी रिवीजन तो कर ही लेते। डाउट्स आते हैं तो चलो देखते हैं क्या करते हैं। Thank you, bye bye.